प्लीज स्टार्ट कीजिएगा।
जी सर। स्क्रीन दिख रही है मेरी सबको?
यस, स्क्रीन आपकी बिल्कुल विजिबल है और वॉइस भी बिल्कुल विजिबल है, आराम से आप।
जी जी सर, thank यू. देखिए, आज के इस सेक्शन में हम बात करेंगे किस तरीके से आप एक अच्छा फ्रीलांस राइटर हायर कर सकते हैं और उसको मैनेज कर सकते हैं। आ, पिछले कुछ सालों में मैंने बहुत सारे राइटर हायर किए, उनको मैनेज किया। मैं कंटेंट राइटिंग की एजेंसी चलाता हूँ और पिछले कुछ सालों से यही काम कर रहा हूँ। तो ये सारे पॉइंट्स है जो हम आज के सेक्शन में डिस्कस करेंगे। आ, यहाँ पे पहला पॉइंट है फाइंडिंग अ गुड राइटर। मैंने अभी सेक्शन के पहले कुछ लोगों से अपने ग्रुप में से बात की थी और मैंने देखा कि बहुत सारे लोग यहाँ पे राइटर फाइवर से लेते हैं या अपवर्क से लेते हैं, या कुछ लोग तो फेसबुक से ले लेते हैं। तो फाइवर और अपवर्क का मेरे को कोई नॉलेज है नहीं। आ, मैंने अपनी पूरी लाइफ में अभी तक इन इन सात आठ सालों में राइटर खाली फेसबुक से एक तो हायर किया स्टार्टिंग स्टार्टिंग में, और जब बाद में चीज़ें आगे बढ़ी तो मैं LinkedIn पे मूव हो गया। LinkedIn पे मेरे को प्रॉपर हायरिंग मिल रही थी, मतलब प्रॉपर चीज़ें मेरी हो रही थी वहाँ पे। तो फेसबुक पे हायर करना तो मोस्टली सबको पता ही होता है, कुछ होता नहीं है। यहाँ पे आप कंटेंट राइटर डालो, यहाँ पे ग्रुप का फिल्टर लगा लो, ये ग्रुप्स होते हैं, इन ग्रुप्स को ज्वाइन करके पोस्ट कर दो, नीचे कमेंट आ जाती है। यहाँ पे मोस्टली सस्ते और unprofessional writer mostly ninety percent unprofessional मिलते हैं, जो मतलब बारहवीं वगैरह पास हो गई, डिग्री हो गई, अब चलो कुछ बने नहीं, राइटर बन जाते हैं। ये वाला सीन मोस्टली इन ग्रुपों में होता है। मोस्टली किसी को यहाँ पे काम ज़्यादा करना नहीं होता है, क्विक कैश कमाने के लिए लोग यहाँ पे बैठे होते हैं, लिखना भी उनको मोस्टली आता नहीं है। तो अगर आपका बजट बहुत कम है, दस पैसे, पाँच पैसे, बीस पैसे, तो आप इन ग्रुप में जा सकते हो। यहाँ पे बीस पैसे के नीचे वाले राइटर यहाँ पे अच्छे मिल जाते हैं, LinkedIn पे मिलेंगे नहीं। बीस तीस पहले के नीचे, बीस तीस पैसे के नीचे तो LinkedIn पे कोई काम करता नहीं है। तो अगर इतना बजट कम है, आप अभी अभी स्टार्ट कर रहे हो, तो यहाँ पे आप जा सकते हो। यहाँ पे बहुत सारे लोगों को वेरीफाई करने के बाद आपको कोई ढंग का राइटर मिलेगा जिनको आप काम दे सकते हो और वो टाइम पे करेंगे। तो मोस्टली फेसबुक को मैं रिकमेंड नहीं करता। बताना ये था कि बस जो लोग अभी अभी स्टार्ट कर रहे हैं तो उनको मतलब चीप राइटर वो ढूंढ पाए, इसलिए मैंने बता दिया। अभी बात करते हैं LinkedIn के। LinkedIn पे सबसे अच्छे राइटर मिलते हैं और हायरिंग भी यहाँ पे, मतलब ये platform जो है ये बना ही इसलिए है कि आप यहाँ पे रिक्रूटर्स और जो एम्प्लॉयज होते हैं उनके बीच में कनेक्शन बनाने के लिए LinkedIn को मतलब बनाया गया है। इसके पीछे का रीजन ही यही था। तो यहाँ पे हायरिंग करने के सारी जो टूल्स होते हैं, जो मेथड होती है, वो सारी चीजें यहाँ पे है अवेलेबल, सारे फीचर्स LinkedIn ने दिए हुए हैं, तो आप बहुत प्रॉपरली यहाँ पे हायरिंग कर सकते हैं। सबसे पहले हायर करने के लिए आप LinkedIn को साइन अप कर लीजिए। साइन अप करना फेसबुक जैसा होता है, मोबाइल और ईमेल का वेरिफिकेशन लगता है, उसके पास आपका अकाउंट बन जाता है। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है, LinkedIn एक प्रोफेशनल platform है। तो यहाँ पे अगर आप फेसबुक जैसी आईडी बनाओगे, वहाँ पे कुछ डालोगे नहीं, आपका फोटो नहीं है, बैनर नहीं है, प्रॉपर एक्सपीरियंस नहीं है, तो आपको कोई मतलब कोई बंदा आपके साथ काम करेगा नहीं, क्योंकि आ, मतलब यहाँ पे चीज़ें अगर प्रोफेशनल दिखे ना तो उसकी तरफ लोग जल्दी अट्रैक्ट होते हैं। तो प्रोफाइल आपको कुछ इस तरीके की बनानी पड़ेगी जैसी मेरी है। इस पर प्रॉपर बैनर होना चाहिए, आपकी प्रोफेशनल फोटो होनी चाहिए, आप क्या काम करते हैं, कहाँ से है, कहाँ कहाँ पे आप लोगों ने जॉब की है पहले। जैसे यहाँ पे देखिए, ये मैंने इन जगहों पे जॉब की थी, आ, तो मैंने ये डाला है, तो जो बंदा <clears throat> मतलब मेरे को मेरे साथ काम करने के लिए आएगा उसको ये देख के ये जेन्यु चीजें जेन्युइन लगेगी, तो उसके बाद आ, उसको मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आप ऐसी प्रोफाइल खाली प्रोफाइल बना लेते उसमें कुछ डालते नहीं है, तो फिर आ, यहाँ के LinkedIn के राइटर आपके साथ काम करेंगे उसकी कोई गारंटी नहीं है, मतलब उनको भरोसा नहीं होता है पेमेंट वगैरह का और सारी चीज़ों का। तो अपनी प्रोफ, प्रोफाइल को प्रॉपर प्रोफेशनल बनाइए, आपकी बैकग्राउंड सारी चीज़ें डालिए, कुछ अच्छे कनेक्शन बना लीजिए। जैसे यहाँ पे मेरे तेरह सौ फॉलोअर्स है, कनेक्शन मेरे ज़्यादा है, फॉलोअर्स तेरह सौ है, तो आप अच्छे से बना लीजिए। यहाँ पे यहाँ पे फॉलो वगैरह फेसबुक जैसा ही होता है, खाली आपको ऐसे जो साइड में वगैरह यहाँ पे सर्च करके, जैसे जिस डोमेन में आपको हायर मतलब कनेक्शन बढ़ाने हैं, जैसे मैं राइटर हूँ तो मैं मैनेजर लोगों को पकड़ता हूँ। अभी आप ब्लॉगर है और आप लोगों को राइटर हायर करना है, तो आप यहाँ पे ऐसे कंटेंट राइटर सर्च करके इन लोगों के साथ कनेक्शन बना सकते हो। ये जो लोग होते हैं इनके साथ आप कनेक्शन बना सकते हो। कनेक्शन बनाने के लिए आपको खाली यहाँ पे कनेक्ट पे दबाना होता है बटन, यहाँ पे ऐड नोट पे आप डाल सकते हो अगर आपको कुछ डालना है। यहाँ पे मोस्टली मैं डालता हूँ I am looking for the content writer, और उसके बाद सामने वाले बंदे को पता चल जाता है कि जो आया है वो रिक्रूटर है और उसको मेरे से कुछ काम करवाना है, तो वो मोस्टली रिक्वेस्ट जल्दी एक्सेप्ट करके रिप्लाई कर देते हैं। ठीक है, ये तो बात हुई प्रोफाइल की। अभी मेन चीज पे आते हैं कि आप किस तरीके से राइटर ढूंढ सकते हो। अच्छा, तो राइटर ढूंढने के बहुत सारे तरीके हैं LinkedIn पे। जैसे अभी देखो यहाँ पे मैंने सर्च बॉक्स में कंटेंट राइटर सर्च किया, हम्म, तो यहाँ पे ये चीजें आ जाती है फेसबुक जैसी। तो आपको यहाँ पे पीपल सर्च करना है, मतलब अभी खाली वो लोग आ जाएंगे जो कंटेंट राइटर है, आ, या तो ये किसी कंपनी में एज ए कंटेंट राइटर काम कर रहे हैं या फिर ये फ्रीलांसर है। ठीक है, तो यहाँ पे भी दो चीजें हो जाती है। अगर आप किसी राइटर को अप्रोच करते हो और ऐसा होता है कि भाई वो अगर किसी कंपनी में ऑक्यूपाइड है, मतलब पहले से कहीं पे काम कर रहा है, एम्प्लॉयड है, जैसे ये Vishal गुप्ता है, तो प्रोबेबली ये कहीं पे काम कर रहे हैं, तो ये मेरे साथ काम तो करेंगे नहीं, अब ये पहले से बिजी है। तो यहाँ पे हमको एक और फिल्टर लगाना पड़ता है। देखिए यहाँ से पहले चार साल से बंदा इसी कंपनी में काम कर रहा है, तो आप इसको फ्रीलांसिंग का मैसेज करोगे तो भी ये रिप्लाई तो देगा नहीं, क्योंकि इसको करना ही नहीं है। तो अभी यहाँ पे एक और फ़िल्टर आपको लगाना पड़ेगा। यहाँ पे होता है करंट कंपनी में, यहाँ पे आप डाल दीजिए फ्रीलांसर, ये फ्रीलांसर सेल्फ एम्प्लॉयड, या फिर आप यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयड भी आ, कर सकते हैं चूज, और इसको सो रिजल्ट पे कर दीजिए। तो अभी देखिए, अभी यहाँ पे जो राइटर है ना, वो सारे राइटर जॉब करने के लिए तैयार है, मतलब ये फ्रीलांसिंग का ही काम करते हैं अलग अलग क्लाइंट से, ठीक है। तो अभी यहाँ पे चीजें आ जाती है बजट के ऊपर, ठीक है। अगर आप एकदम प्रॉपर और बहुत ज्यादा प्रोफेशनल राइटर ढूंढ रहे हो अपने किसी प्रोजेक्ट के लिए जिसको आपको कुछ बताना ना पड़े, ठीक है, मतलब जिसको एक्सपीरियंस है बहुत अच्छा है, ऐसे वाले राइटर, तो आप ऐसे जहाँ पे ये प्रीमियम साइन दिखता है ना, उनको उनको अप्रोच कर सकते हो। ये बहुत महँगे होंगे। तो भाई अगर बजट कम है तो इन लोगों से दूर रहो जो ये प्रीमियम वाले होते हैं, ठीक है। बाकी आप ऐसे खोल के देख सकते हो इनको, खोल के आ, देखने के बाद यहाँ पे आपको इनका पूरा कच्चा चिट्ठा पता चल जाता है। तो अभी ये बात समझने वाली होती है यहाँ पे, यहाँ पे थोड़ा आ, मतलब आपको अपने माइंड से आ, काम कर लेना पड़ेगा। अभी ऐसे जो राइटर्स होते हैं ना, ये प्रोफाइल को एनालाइज करके चीजें पता चलती है। अब इस ये जो लेडी है, अगर आप इनको अप्रोच करते हो तो ये बहुत हाई चार्ज करेगी, ठीक है। तो ऐसे लोगों के पास मोस्टली अगर आपका बजट नहीं है और आपका काम अगर ठीक ठाक है, मतलब खाली आपको कंटेंट चाहिए, बहुत अच्छा नहीं चाहिए, तो आप इन लोगों को टालो और न्यूबी राइटर्स की तरफ जाओ। न्यूबी राइटर्स जो होते हैं, जो आपकी बजट में आए, ठीक है, ये मोस्टली बहुत महँगे होते हैं, जो जिनके फॉलोअर्स ज्यादा होते हैं और जो काफी एक्टिव होते हैं LinkedIn पे, ठीक है। ये प्रोबेबली दो चार रुपए तो आराम से चार्ज करती होगी ये लेडी, ठीक है। तो अभी यहाँ पे इस तरीके से आप ये राइटर यहाँ पे ढूंढ सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे एक और चीज आ जाती है, जैसे अब मेरे जैसा जो बंदा होता है, ठीक है, जिसको बहुत सारे राइटर चाहिए, जैसे मेरे को दस बीस राइटर चाहिए होते हैं अगर मेरे पास कोई नया प्रोजेक्ट आता है तो।
तो मैं मोस्टली क्या करता हूँ, मैं तो एक LinkedIn पे जॉब पोस्टिंग करता हूँ। मैं आपको बताऊँगा कि अभी आ, आप किस तरीके से जॉब पोस्टिंग कर सकते हो। उससे पहले एक और तरीका है जो मैं यूज करता हूँ पर्सनली, ठीक है। आ, मैंने LinkedIn ऑटोमेशन के कुछ टूल खरीदे हुए हैं, जिसके अंदर क्या होता है कि हम ऐसे फिल्टर लगा के उस टूल में डाल देते हैं और हमारा टूल ऑटोमेटिकली इन सारे लोगों को कनेक्ट करता है और उनको मैसेज कर देता है कि we are looking for the writer and if you are interested you can get in touch on the below numbers, something like that, ठीक है। तो मैं जो टूल यूज करता हूँ वो है ये लैनो, ये टूल मैं यूज करता हूँ। आप अपने हिसाब से जो भी आपको मिले आ, ले सकते हो। ये थोड़ा महँगा होता है, लेकिन अगर आपका जो बिजनेस है वो अभिलाष भाई जैसा है, बहुत सारे ब्लॉग है, तो आपको ये परवड़ेगा। मतलब अगर 10-20 राइटर चाहिए एक साथ अच्छे आ, जो कि प्रोफेशनली काम करे कम बजट में, तो आप ऐसा टूल लेके उनको फिर बल्क में आउटरीच करो और आपके पास बहुत सारा डेटा इकट्ठा हो जाता है प्रॉपरली। उस डेटा को इकट्ठा करो, उसके बाद आप एक एक को कॉल करके उनकी एक्सपेक्टेशन, एक्सपेक्टेड सैलरी, सारी चीजें पूछ के फिर आप उनके साथ बात करके अपने बजट में हो तो ले सकते हो, उनको हायर कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे अभी मुझे नहीं लगता यहाँ पे कैंपेन बनाना बताना जरूरी है, क्योंकि टूल तो हर बंदा अलग अलग लेगा। ये मैंने लिया था ऐप सुमो से, लाइफ टाइम डील थी तो मेरे को सस्ता ही मिल गया था। अभी बहुत महँगा हो गया है, ठीक है। तो अभी नया कोई LinkedIn ऑटोमेशन का टूल आएगा तो आप लेके रख सकते हो। आ, ये बहुत सारे कामों में है, जैसे राइटर ढूंढना ही काम नहीं है। आप मतलब मैं तो करता हूँ, मैं मोस्टली यूज करता हूँ इसको अपने जो क्लाइंट।
जी Vishal भाई, आपकी वॉइस ब्रेक हो रही है।
आवाज आ रही है मेरी?
हाँ अभी आ रही है आपकी, ब्रेक हो रही थी अभी, आ, अभी ठीक है, बोलिए आप।
सॉरी सॉरी सर, एक मिनट
ओके अभी ठीक है, अभी ठीक है, कंटिन्यू। Vishal भाई अभी भी नहीं आ रही है आपकी वॉइस।
आपको यहाँ पे बताता ही उसको खोल सर, एक मिनट।
ओके ठीक है, हाँ अभी ठीक है।
अभी नहीं आ रही है सर? आ रही है?
यस।
हाँ सर, सर आप बताइए, नहीं आ रही एक्चुअली मैं ना थोड़ा जी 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 जी।
हाँ मैं बताऊँगा आपको, आप कंटिन्यू कीजिए।
तो देखिए, देखो यहाँ पे इस तरीके से हम लोग कैंपेन बनाते हैं, ठीक है। ये था कंटेंट मैनेजर वाला कैंपेन था और मैं काम ढूंढ रहा था उस टाइम पे, मैंने ये कैंपेन बनाया था। तो आपको सेम कैंपेन बनाना है राइटर के लिए, अगर आपको बहुत सारे राइटर चाहिए, ठीक है। एक दो के लिए ये चीज नहीं है, एक दो की वाली चीज मैं आगे बताऊँगा, ठीक है। ये उन लोगों के लिए बता रहा हूँ जिनका बहुत बड़ा ब्लॉगिंग का काम है और जिनको 10 20 50 राइटर चाहिए, ठीक है।
यहाँ पे आप देखो ये मेरी प्रोफ़ाइल है जो मैंने यहाँ पे अभिलाष भाई ये जो हैंड रेज कर रहे हैं उनका क्या करना है?
अ, कुछ नहीं करना है, आप कंटिन्यू कीजिए, ठीक है।
जी जी जी। तो देखिए यहाँ पे ये ये मेरी प्रोफ़ाइल है, ठीक है, ये मेरी प्रोफ़ाइल है यहाँ पे। और सामने मैंने क्या किया है, जब बंदा मतलब प्रोफ़ाइल पे आएगा, जैसे ये मैंने यहाँ पे आ, ये ये क्वेरी वो है, आ, क्या बोलते हैं उसको यार, ये वाली क्वेरी है, ये वाली क्वेरी है जो यहाँ पे हमने फिल्टर बनाए, तो LinkedIn यहाँ पे यूआरएल में फिल्टर डाल देता है और मैंने यहाँ से फिल्टर वाली क्वेरी उठाई, इसके अंदर डाला और यहाँ पे मैंने कमांड दे दी टूल को कि भाई ये वाला मैसेज इनको भेजो, ठीक है। मैं यहाँ पे काम देख रहा था तो मैंने ये मैसेज यहाँ पे बनाया था, तो ये ये जो है वेरिएबल है, ये प्रोफाइल के अकॉर्डिंग ये बदल जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप डाल सकते हो we are looking for the content writer, ये हमारा काम है, हम इस कंपनी से है। uh, एक कोई भी छोटी मोटी कंपनी का पेज बना लीजिए और उसके बाद डालिए हम इस इस कंपनी से और ये इस नीच में हमको कंटेंट राइटर चाहिए। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो नीचे दिए गए नंबर या फिर ईमेल पर आप कॉन्टेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से मेरा ये काम चलता है। तो ये तो मुझे नहीं लगता है यहाँ पे बहुत लोग करेंगे, ये बस उनके लिए है जिनको बहुत सारे राइटर चाहिए, ठीक है। अभी आ जाते हैं अपने नॉर्मल वाली बात पे, जिनको एक दो तीन राइटर चाहिए होते हैं, ठीक है। तो LinkedIn का फीचर होता है भाई जॉब पोस्टिंग का। जॉब पोस्टिंग में आ, अब मेरा जितना एक्सपीरियंस रहा है, मैंने पिछले कुछ सालों में बहुत सारी जॉब पोस्टिंग की है LinkedIn के ऊपर। कुछ मेरी प्रोफाइल से की थी आ, जो मैं आपको अभी दिखाऊंगा, और कुछ मेरे साथ जो काम करते हैं उनकी प्रोफाइल से करते हैं हम लोग। तो मोस्टली मेरे साथ क्या हुआ है कि जो 40 मिनट का टाइम होता है जब मैं जॉब पोस्टिंग करता हूँ, ठीक है, उसके अंदर मेरे को प्रोबेबली 50 से 55 राइटर्स की रिक्वेस्ट आ जाती है। मतलब अगर आप जॉब पोस्ट करते हो LinkedIn के ऊपर तो 50 से 55 आपको मिल जाएंगे मतलब राइटर अगले 30 से 35 मिनट के अंदर इतनी आ जाती है, ठीक है, सीवीज मिल जाती है इतने राइटर की। तो अभी आ, बात करते हैं जॉब पोस्ट कैसे कर सकते हो आप LinkedIn के ऊपर। आ, या ये होम स्क्रीन है, जब आप लॉगिन करते हो तो ऐसा आपको LinkedIn दिखता है और यहाँ पे ऊपर ऑप्शन होता है। आ, पहले तो यार जॉब पोस्टिंग करने से पहले ना आ, मुझे ये नहीं पता कि पर्सनल में बंदा जॉब पोस्टिंग कर सकता है कि नहीं कर सकता है, क्योंकि मैंने जब ये प्रोफाइल बनाई थी उसके साथ में ही मैंने अपनी कंपनी का पेज बना लिया था। तो अगर आ, आप आप LinkedIn ज्वाइन करने के बाद अगर आपको ये ऑप्शन मिल नहीं रहा है जॉब पोस्टिंग वाला, ठीक है, तो आप ये पेज बना लीजिए, ठीक है। मैंने कभी बिना पेज वाला प्रोफाइल यूज नहीं किया, मेरे सारे प्रोफाइल पे पेज बना हुआ है, तो मेरे को ये सब में आ जाता है। जिसको नहीं आ रहा है वो लोग इस तरीके से LinkedIn का पेज बना सकते हैं। यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो मिल जाते हैं कंपनी का पेज बनाने के। तो आप अपने ब्लॉग के नाम से पेज बना लीजिए, आपका जो भी ब्लॉग है, या फिर आप कुछ भी नाम डालोगे तो भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो अभी जो लिस्टिंग होगी जॉब की वो इस कंपनी के नाम पे होगी, ठीक है। तो लोगों को जो मतलब राइटर मेरे को रिक्वेस्ट करेगा कि मेरे को ये जॉब चाहिए, उसको मेरी प्रोफाइल तो दिखेगी दिखेगी, लेकिन वो कंपनी के लिए काम करेगा, मेरे लिए नहीं करेगा, ठीक है।
तो आप भी इस तरीके से अपने ब्लॉग का एक पेज बना लीजिए और उसके बाद आप यहाँ पे जॉब पे क्लिक कीजिए। क्लिक क्लिक करने के बाद देखिए मैं आपको अपनी पहले वाली पोस्टिंग दिखाता हूँ पहले, ठीक है। ये मैंने आठ पोस्टिंग की थी आ, पिछले कुछ दिनों में। हाँ देखिए आ, ये मैंने आ, पोस्टिंग की थी, ये मेरी पहली पोस्टिंग है शायद। हाँ ये मेरी पहली पोस्टिंग है शायद, जो मैंने दो साल पहले की थी, ठीक है। और यहाँ पे आप देखिए थर्टी नाइन अप्लीकेंट्स मेरे को मिल गए थे। और ये है जो पहले तीस मिनट में मिल जाते हैं, बाद में LinkedIn आपसे पैसे मांगने लगता है, ठीक है। आ, मतलब पैसे वो चार्ज करते हैं अपनी जो जॉब पोस्टिंग है उसको बूस्ट देने के लिए। तो अगर आपको ज्यादा चाहिए तो आप दो चार सौ रुपये कुछ फीस होती है वो दे सकते हो। उसके बाद जैसे मैंने इसमें से एक पे कहीं पे पैसे दिए थे उनको, तो मेरे को प्रोबेबली हजार अप्लीकेंट्स मिल गए थे, उस पे हजार बारह सौ मिल गए थे। तो ये तो फ्री वाली की थी जिसके देखो मेरे को थर्टी नाइन एप्लीकेशंस आए थे, यहाँ पे थर्टी वन आए थे, यहाँ पे सिक्सटी वन आए थे, यहाँ पे फोर्टी फोर आए थे। आ, ये शायद मैंने क्लोज कर दी थी, यहाँ पे शायद एक ही आया था। यहाँ पे देखिए सेवेंटी फाइव अप्लीकेंट्स आएंगे और यहाँ पे फिफ्टी नाइन अप्लीकेंट्स आएंगे, तो आए थे। तो जॉब पोस्टिंग कैसे करते हैं उस पर बात करते हैं अभी। जॉब पोस्टिंग देखिए यहाँ पे पोस्ट फ्री जॉब, ठीक है, यहाँ पे मैंने क्लिक किया। हाँ, देखो ये स्क्रीन खुल गई। यहाँ पे देखो मैंने जॉब टाइटल डाल दिया, मेरे को क्या चाहिए, फ्रीलांस राइटर। आप यहाँ पे बहुत स्पेसिफाई करके भी डाल सकते हो, जैसे looking for the freelance travel writer या फिर looking for the freelance tech writer, इस तरीके से आप डाल सकते हो स्पेसिफाई करके, सो that जो बंदा अप्लाई कर रहा है उसको स्टार्टिंग में पता चले कि भाई ये पोजीशन टेक राइटर के लिए या फिर ट्रैवल राइटर के लिए, और जो भी पर्टिकुलर नीच में आपका ब्लॉग है। ये मेरी कंपनी यहाँ पे आ गई और ये इसलिए मैंने बोला था यहाँ पे आपको पेज बनाने के लिए। यहाँ पे आपको वर्क टाइप सिलेक्ट करना है कि आप मतलब किस तरीके से राइटर हायर करना चाहते हो। आपको वो राइटर चाहिए ऑन साइट, मतलब वो होता है जो आपकी ऑफिस में आएगा और वहां पे बैठ के आपकी जगह पे बैठ के काम करेगा, वो ऑन साइट राइटर होते हैं। हाइब्रिड मतलब वो होता है कि कुछ दिन ऑफिस में आ रहा है या फिर तब आ रहा है जब आप बुला रहे हो।
और बाकी दिनों के लिए वो घर पर बैठ के काम कर रहा है। और रिमोट मतलब वो होता है कि आपको कंप्लीटली रिमोट राइटर चाहिए, आपका कोई ऑफिस नहीं है, आप भी घर से करते हो, वो भी घर से करेगा और सारी चीजें ऑनलाइन होगी। तो यहाँ पे मोस्टली मुझे लगता है सारे लोग रिमोट ही लेंगे, तो रिमोट ले लेते हैं। अगर आप बड़ी सिटी में रहते हो जैसे मुंबई, दिल्ली, पुणे वगैरह में, तो आप ले सकते हो ऑफलाइन वाला, आप उसको घर पे बुला के ट्रेनिंग वगैरह भी प्रॉपरली दे सकते हो, तो आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। अब एम्प्लॉयर की लोकेशन होती है, ठीक है। अभी ये चूज करना ना, हाँ मतलब बहुत फायदा देता है, ठीक है। अगर आपको चीप में राइटर चाहिए, जो मोस्टली फोकस है मेरा इस टॉपिक के लिए, तो ना कंट्रीज ना नेपाल जैसे डालो, ने, नेपाल हो गया, भूटान हो गया, आ, एक इंडिया में भी मिल जाते चीप से राइटर, उसके बाद केनिया हो गया, आ, साउथ अफ्रीका की जो भी स्टेट्स है ना वहाँ पे बहुत चीप में मिल जाते हैं, ठीक है। आ, ऐसे आप अब देखो करेंसी जहाँ जहाँ पे भी लो है ना, अपनी जहाँ पे स्ट्रांग है इंडिया की करेंसी, वो वाली कंट्रीज डालो तो मोस्टली आपको चीप राइटर मिल जाते हैं। इवन मैंने देखा है दस दस पैसे में भी लोग काम कर लेते हैं। मेरे पास केनिया का एक राइटर है तो वो दस पैसे में ही काम कर रहा है, ठीक है। तो मिल जाता है, ऐसा नहीं नहीं मिलता है, लेकिन आपको उसके लिए ढूंढना बहुत पड़ता है। तो दस पैसे में भी मिल जाते हैं वैसे राइटर। तो यहाँ पे आप कंट्री प्रॉपर डाल दीजिए, आपको जिस भी कंट्री से राइटर चाहिए। और यहाँ पे ये जॉब टाइप होता है फुल टाइम, मतलब देखो यहाँ पे चूज करते हुए इतना ठीक से चूज करो। अगर आपने फुल टाइम कर दिया, बाद में उसको आने के बाद बोल रहे हो कॉन्ट्रैक्ट पे काम करो, तो यहाँ पे मोस्टली वो चीज थोड़ी अनप्रोफेशनल हो जाती है और बंदे मतलब सीधा निकल ही जाते हैं, क्योंकि आ, सारी चीजें यहाँ पे बहुत अच्छे से स्पेसिफाई होती है पहले से। आ, ये फिल्टर दिए तो इनको करेक्टली भरो। आ, तो यहाँ पे जॉब टाइप मोस्टली जो ब्लॉगर होते हैं ना वो सारे कॉन्ट्रैक्ट ही चूज करते हैं। कॉन्ट्रैक्ट मतलब होता है कि आपने उनके साथ एक कॉन्ट्रैक्ट बना लिया और जब तक काम ठीक चल रहा है आप तब तक काम करवा रहे हो, और जिस दिन आपको नहीं लगा ठीक उस दिन आप निकाल दोगे। ये चीजें कॉन्ट्रैक्ट में मेंशन करनी होती है। मैं आपको कॉन्ट्रैक्ट का टेम्पलेट भी शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो फुल टाइम वो होता है भाई आ, मतलब जिसको आप सैलरी बेस पे रख रहे हो, और इसमें सारी चीजें आ जाती है। मतलब आपको उसके साथ प्रॉपर कॉन्ट्रैक्ट भी बनाना पड़ेगा, उसकी मतलब अपॉइंटमेंट लेटर भी देना पड़ेगा, और बहुत सारी चीजें होती है। तो फुल टाइम तो मोस्टली जो कंपनीज रजिस्टर्ड वगैरह नहीं है या फिर जिनको प्रोसेस नहीं पता है तो वो तो दूर ही रहो फुल टाइम से, क्योंकि यहाँ पे लोग सीधा आते ही ऑफर लेटर मांगने लगते हैं LinkedIn के ऊपर। ऑफर लेटर मांगते हैं, ज्वाइनिंग लेटर मांगते हैं, कुछ ना कुछ मांग लेते हैं, फिर आप वो लोग आप लोग वो प्रोवाइड कर नहीं पाओगे तो वो वैसे ही चले जाने हैं। तो सीधा सीधा यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट ही डालो। उसके बाद यहाँ पे गेट स्टार्टेड फॉर फ्री।
तो यहाँ पे आप स्टेट वाइज भी स्पेसिफाई कर सकते हो अगर आपको अपने स्टेट में से ही राइटर चाहिए तो, ठीक है। अब यहाँ पे आगे आ जाते हैं, यहाँ पे आपको डालना होता है भाई डिस्क्रिप्शन, और ये आपको बहुत प्रॉपरली भरना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे जो भी जॉब के लिए अप्लाई करता है वो डिस्क्रिप्शन बहुत अच्छे से पढ़ता है LinkedIn के ऊपर। फेसबुक की तरह यहाँ पे चीजें नहीं होती। फेसबुक पे कैसे होता है कि ट्रैवल राइटर देख के भी टेक वाले बंदे आ जाते हैं, बाद में बोलते कि अरे ये तो ट्रैवल के लिए था, वो मैं लिख नहीं सकता, ठीक है। ऐसे नहीं होता यहाँ पे। LinkedIn पे जो राइटर होता है, जो भी मतलब अप्लीकेंट्स होता है, आप किसी भी जॉब के लिए डाल रहे हो, वो बहुत प्रॉपरली पढ़ता है इन सब चीजों को। यहाँ पे हर वो चीज मेंशन होनी चाहिए जो आप एक्सपेक्ट करते हो सामने वाले बंदे में, ठीक है। तो आप यहाँ पे डाल सकते हो कि हम एक राइटर ढूंढ रहे हैं, हम इतने से इतने तक सैलरी उसको पे कर सकते हैं, ये पहले ही बता दो, सो दैट बहुत जिनके हाई एक्सपेक्टेशन होती है, जिनको 18 लाख पर एनम चाहिए, 20 लाख पर एनम चाहिए, वो बंदे आए नहीं। मेरे साथ स्टार्टिंग स्टार्टिंग में क्या हो रहा था, मैं यहाँ पे खाली डाल रहा था we are looking for the content writer और ऐसा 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 ऐसा, और मेरे को वो राइटर आ रहे थे जो मेरी जो कंपनी थी उसके मतलब जो सालाना टर्न होता है उससे भी ज्यादा थे। जैसे मेरे को एक लेडी आई थी जिनकी 26 लाख पर एनम सैलरी थी, तो उन लोगों को थोड़ा किनारे करने के लिए यहाँ पे क्लियर डाल दीजिए आपके कितने से कितनी रेंज आप दे सकते हो और आपको कितने वर्ड चाहिए पर मंथ, उनसे आप कितने वर्ड एक्सपेक्ट कर सकते हो और आपका पर डे कितना काम रहेगा, कितनी फ्रीक्वेंसी रहेगी, आ, किस निच में आपको राइटर चाहिए, ब्लॉग लिखना है, आर्टिकल लिखना है, कॉपी राइटर लिखना है, कॉपी कॉपी राइट करवानी है, व्हाइट पेपर लिखना है, प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन लिखना है, ये सारी चीजें यहाँ पे डाल दो। देखो क्या होता है, फिर जो बंदे अभी तक फेसबुक पे हायरिंग कर रहे थे, ठीक है, तो फेसबुक पे कंटेंट राइटर मतलब कंटेंट राइटर होता है, ठीक है, वो मतलब सब कुछ लिख सकता है। तो यहाँ पे वैसी चीज नहीं होती, LinkedIn पे बंदे स्पेसिफाई करके बैठे हुए हैं अपनी प्रोफाइल को। तो यहाँ पे कॉपी राइटर अलग होता है। कॉपी राइटर वो लोग होते हैं ना जो हेडिंग्स वगैरह लिखते हैं, सोशल मीडिया के कैप्शंस लिखते हैं, LinkedIn की पोस्ट लिखते हैं, बड़े बड़े ब्रांड के जो एडवर्टाइज पे चीजें आती है वो लिखते हैं, वो कॉपी राइटर होते हैं। तो यहाँ पे आप कंटेंट राइटिंग के लिए जॉब पोस्टिंग करोगे, कॉपी राइटर आपके पास आ जाएगा, तो वो कोई काम की चीज नहीं है। ब्लॉग राइटर यहाँ पे अलग होते हैं, व्हाइट पेपर अलग लोग लिखते हैं, आम, और क्या होता है, और यार ऐसे राइटर्स के टाइप होते हैं। तो यहाँ पे पहले स्पेसिफाई कर दो, मेरे को ब्लॉग राइटर चाहिए, रेगुलर बेसिस पे चाहिए, रोज के दो तीन हजार वर्ड जो लिख सके वो चाहिए। मेरी आ, जो मैं जो दे सकता हूँ वो है बीस हजार से तीस हजार की सैलरी हम लोग प्रोवाइड कर सकते हैं।
और रिमोट जॉब होगी, आपको कहीं पे भी ट्रैवल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ऑफिस आने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये सारी चीजें आप यहाँ पे इन डेप्थ डाल दीजिए। मैं एक स्क्रिप्ट लिख के ग्रुप में जो थर्टी डेज वाला ग्रुप है उसके अंदर शेयर भी कर दूंगा। आप बस खाली जो वेरिएबल्स है उसको चेंज करके यूज कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे यहाँ पे आ जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे फिर स्किल आप लोगों को, यहाँ पे फिर आप लोगों को यहाँ पे स्किल मतलब वो करनी होती है, सिलेक्ट करनी होती है, ठीक है। तो अननेसेसरी जो स्किल है ना उसको निकाल दीजिए, ठीक है। ये स्टोरी वाली हो गई, ये मार्केटिंग वाली हो गई, मैनेजमेंट, ये अपने तो किसी काम के अभी तो नहीं है। यहाँ पे आप और स्पेसिफाई करके डाल सकते हैं। देखो यहाँ पे टेक्निकल राइटिंग मैंने डाल दी, अभी मैं टेक के लिए ढूंढ रहा हूँ, ठीक है। तो मैंने टेक्निकल राइटिंग डाल दी, ठीक है। अभी आगे आपको खाली यहाँ पे नेक्स्ट
चल भाई।
राइटर्स लिख दिया।
ओके।
हाँ हाँ अभी हो गया सर।
Okay okay.
एक्चुअली सर थोड़ा इधर ना नेट स्टेबल नहीं रहता है मेरे गांव में।
नहीं नहीं, कोई इशू नहीं है, मैं बता दूंगा।
हाँ जी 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 जी। अभी अभी आगे आ जाइए। देखिए अभी यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आपको आ, वो चीज चूज करनी होती है कि आपको जो अप्ली अप्लीकेशन करेंगे लोग, ठीक है, जो आपकी जॉब में इंटरेस्टेड है वो आपको कहाँ पे मिले उनकी इंफॉर्मेशन। तो यहाँ पे देखिए बाय ईमेल एक होता है, बाय ईमेल पे मतलब ये मेरे कंपनी का ईमेल है और यहाँ पे था अभी जो support at the rate your author, तो उसके ऊपर मेरे को ईमेल मिलते रहेंगे एक एक बंदे के, जैसे कि Abhilash Ranjan has applied for the content writing job at your author, इस तरीके की ईमेल मेरे को आते रहेंगे। तो वो थोड़ा मतलब हैंडल करने के लिए ना अजीब हो जाता है, मतलब बंदा हैंडल नहीं कर पाता ईमेल के ऊपर, क्योंकि ईमेल के ऊपर अगर आपको जॉब एप्लीकेशन आ रही है ना तो उसको क्लिक करके फिर आपको अल्टीमेटली LinkedIn पे ही खोलना पड़ेगा, क्योंकि उस बंदे से बात करनी है, वो तो नंबर डाल के तो देगा नहीं ईमेल पे आपके, मतलब नंबर का तो फील्ड होता नहीं है जॉब एप्लीकेशन में अप्लाई करते टाइम, तो अल्टीमेटली आपको LinkedIn पे आके उसके साथ बात करनी है। तो मैं मोस्टली क्या करता हूँ, यहाँ पे कर लेता हूँ। यार यहाँ पे अभी ना इन लोगों ने बदल दिया है, ठीक है। यहाँ पे आ, पहले ना मतलब LinkedIn वाला एक ऑप्शन होता था, आ, जब मैंने दो तीन महीने पहले लिस्टिंग की थी, वहां अभी दो ही ऑप्शन आ रहे। तो पहले यहाँ पे एक LinkedIn वाला भी ऑप्शन आता था जहां से हम यही से मैनेज कर पाते थे, जो हमारी इसी LinkedIn के पैनल से। तो अभी तो यार एक्सटर्नल वेबसाइट मतलब आपको यहाँ पे एक फॉर्म बनाना पड़ेगा, गूगल फॉर्म का लिंक आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा, ठीक है। तो जो बंदा क्लिक करेगा अप्लाई फॉर द जॉब पे, वो आपकी गूगल फॉर्म पे चला जाएगा और वहां पे वो अपनी चीजें डाल के वहां से अप्लाई कर पाएगा। तो अभी के लिए अगर हम ईमेल कर लेते हैं।
और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको डालने होते हैं क्वेश्चन। ये क्वेश्चन बंदा तब आंसर करता है भाई जब आपको हम्म, मतलब जब उसको अप्लाई करते टाइम ये क्वेश्चन दिखाई देते हैं कि इन क्वेश्चंस का आपको आंसर करना है। और अगर आप मिनिमम रिक्वायरमेंट उन क्वेश्चंस के जो आंसर है वो आपको पहले स्पेसिफाई करने होते हैं और उसके बाद अगर आंसर आ, मतलब आपने जो बोला है उसके आसपास है या फिर उससे अच्छा है तभी वो बंदा अप्लाई कर पाता है जॉब के लिए, या फिर उसको लिखा आ जाता है कि भाई ये जॉब आपके लिए नहीं है और जो रिक्रूटर है वो कुछ और देख रहा है। तो यहाँ पे अभी मैं कस्टम क्वेश्चन डालता हूँ। तो यहाँ पे आप क्वेश्चन इस तरीके से डाल सकते हो भाई आपके कितने सालों का आपके पास एक्सपीरियंस है, उसके बाद आपने पहले जो आपकी पर्टिकुलर नीचे, जैसे अभी हम यहाँ पे टेक्निकल के लिए देख रहे हैं तो आपने टेक्निकल आर्टिकल्स पहले लिखे हैं या नहीं, अगर लिखे हैं तो किसके लिए लिखे हैं, तो ये सारे क्वेश्चंस आप यहाँ पे डाल सकते हो। मोस्टली मैं एक्सपीरियंस डालता हूँ और उसके बाद आता है तो मेरे को आप यहाँ पे स्पेसिफाई करके डाल सकते हो कि कितने सालों का आपको एक्सपीरियंस है, कितने अप्रोक्सीमेटली कितने आपने आर्टिकल्स टेक्निकल निच में लिखे होंगे, कौन कौन सी कंपनीज के लिए आप काम, आपने काम किया है, आ, वो सारी चीजें, ठीक है। तो यहाँ पे आइडियल रिस्पॉन्स वगैरह ये चीजें होती है। अब देखिए यहाँ पे आइडियल रिस्पॉन्स यस है और ऑप्शन दो आ रहे, ठीक है, ऑप्शन दो आ रहे। तो अगर बंदा कोई नो सिलेक्ट करता है यहाँ पे, तो नो सिलेक्ट करता है तो उसका तो वैसे भी एप्लीकेशन आपके पास आना ही नहीं है। अगर यस सिलेक्ट करता है तो तभी आएगा। तो यहाँ पे आप जैसे how many years of experience do you have, तो यहाँ पे आप डाल सकते हो यार पाँच साल, ठीक है, मिनिमम एक्सपीरियंस। तो जिसका मिनिमम पाँच साल का एक्सपीरियंस होगा वही बंदा आपके पास आएगा, जिसका नहीं होगा वो नहीं आएगा। तो क्वेश्चन आप आपके हिसाब से यहाँ पे डिजाइन करके डाल सकते हो और उसके बाद उनके आंसर करने के बाद बंदा आपके पास आ जाएगा, ठीक है। देखो यहाँ पे है आ, फिल्टर आउट द जो जो लोग इन क्वेश्चंस को मैच नहीं करते, ठीक है, तो उनको फिर मतलब ऑटोमेटिक LinkedIn की तरफ से मैसेज चला जाता है कि भाई आप जो मिनिमम रिक्वायरमेंट हो, मिनिमम रिक्वायरमेंट है जॉब की, वो आप फुलफिल नहीं करते और तो उसके लिए हम सॉरी और हम आपको हायर नहीं कर सकते। तो इसका ऑटोमेटेड रिस्पॉन्स होता है जो LinkedIn भेज देता है उन राइटरों को, वो मैं आपको भी दिखाता हूँ थोड़ी देर में, ठीक है। जॉब पोस्टिंग में है वो मेरे। अभी यहाँ पे अभी आपको क्लिक करना है यहाँ पे post job for free, post job for free आपने यहाँ पे कर दिया और मैं यहाँ पे अभी अपना ईमेल वेरीफाई कर रहा हूँ, ठीक है। एक मिनट।
हाँ, देखो भाई ये ना मैंने जॉब पोस्टिंग अब ऐसी की थी, ठीक है। अब यहाँ पे मैं अगर डिस्क्रिप्शन वगैरह लिखने बैठता तो कोर्स बड़ा, ये जो क्लास है वो बहुत लंबी हो जाती। तो आप अच्छे से डालिए और इस जॉब को आप स्किप कर दीजिए, ठीक है। इस जॉब पे तो एप्लीकेशन मेरे हिसाब से ना के बराबर आएंगे क्योंकि डिस्क्रिप्शन वगैरह ठीक से लिखा नहीं है। तो जो एप्लीकेशन है वो मैं आपको पहले वाले जॉब से दिखाता हूँ और मोस्टली तीस मिनट में आ जाते हैं, ठीक है। तीस से चालीस एप्लीकेशन आ जाते पहले तीस मिनट में। यहाँ पे पोस्ट जॉब फॉर फ्री पे मैंने क्लिक किया। देखो आ, मैंने अपने कुछ सालों में पिछले, जब तक ये हो रहा है तब तक आपको बता रहा हूँ, पिछले कुछ सालों में मैंने बहुत सारे platform एक्सप्लोर किए थे हायरिंग के लिए। आ, मतलब मैंने नौकरी डॉट कॉम को भी एक्सप्लोर किया है, उसके बाद फ्रीलांसर को किया था। ऐसी बहुत सारी जॉब पोस्टिंग साइट्स थी जहाँ पे मैंने एक्सप्लोर किया था अच्छे राइटर्स के लिए। आ, वहां पे राइटर्स ठीक मिलते नहीं है, ठीक है, वो मोस्टली लोकल राइटर्स होते हैं। अगर आपको अच्छा राइटर चाहिए ना तो आप थोड़ी मेहनत कर लो, LinkedIn पे आपको सबसे अच्छा राइटर मिल जाता है। LinkedIn से बढ़िया हायरिंग के लिए कोई platform नहीं, आपको एसईओ वाला बंदा चाहिए, आ, कुछ भी चाहिए, ठीक है। यार इन लोगों ने ना चीजें बहुत सारी यहाँ पे अभी चेंज कर दी है। वो जो मैंने अभी आप लोगों को जॉब पोस्टिंग दिखाए थे ना, वो सारे फ्री वाले ही थे। अभी यहाँ पे देखो इन लोगों ने सीधा दस ही कर दिया है। आ, मेरे को तो पहले पचास तक मिल जाते थे तीन महीने तक, ठीक है, तीन महीने पहले तक जब मैंने लास्ट जॉब पोस्टिंग की थी तो मेरे को पचास तक फ्री एप्लीकेशंस मिल जाते थे। अभी तो दस ही मिल रहे हैं, तो अभी के लिए दस ही ले लेते तो एक सौ पच्चीस रुपए आपको देने पड़ेंगे डेली। यार थोड़ा महंगा हो गया ये, मुझे नहीं पता था, नहीं तो मैं आपको कोई और वे बताता। आ, चलो ठीक है, फ्री में ही कर लेते, दस आ, दो चार बार पे पोस्ट कर दीजिए तो चालीस पचास तो वैसे भी आ ही जाएंगे अगर आप आ, दो चार बार एक ही जॉब को पोस्ट कर देते हो। जॉब अल्टीमेट पोस्ट कर सकते हो, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो दस आ रहे तो पांच बार डाल दो, ठीक है, हर दो दिन में, हर दो दिन में, हर दो दिन में, तो पचास तो एप्लीकेशंस आपको मिल ही जाएंगे। हम्म, यहाँ पे देखिए ये मेरी प्रोफाइल वहां पे दिख जाए, ये बोल रहा है वहां पे दिखाना है कि नहीं दिखाना है, तो मैं यहाँ पे चूज कर लेता हूँ। तो जॉब पोस्टिंग के नीचे मेरा प्रोफाइल दिखेगा एज अ जॉब पोस्टर, मतलब मैंने जॉब पोस्ट की है। तो जॉब से अप्लाई करने के पहले अगर किसी को कोई क्वेश्चन है तो वो मेरे से रीच आउट करके अपने क्वेश्चंस क्लियर कर सकता है, ठीक है। और मैंने यहाँ पे सेव पे क्लिक कर दिया।
देखिए अभी देखिए ये लाइव हो गया, ठीक है, अच्छा हुआ ये हो गया। जैसे ही मैंने पोस्ट किया, ठीक है, कितनी देर हुई पोस्ट करके आप सबको पता है, पोस्ट करते ही आप देखिए प्रोबेबली दो सेकंड भी नहीं लगे और मेरे को एप्लीकेशन यहाँ पे मिल गया। अगर इस तरीके से राइटर अगर आप लोगों को आ, आ रहे हैं ना आपके पास कि मेरे को आपकी जॉब के लिए काम करना है, मेरे को आप, आपके लिए काम करना है, तो तीन सौ, एक सौ पच्चीस रुपए जो LinkedIn मांग रहा है वो देने में कोई हरकत नहीं, एक सौ पच्चीस रुपए दे दो उनको। प्रोबेबली बहुत मतलब बहुत अच्छे एप्लीकेशंस आपको यहाँ पे मिल जाएँगे। ये तो एक आया है, जब तक ये क्लास एंड होगा प्रोबेबली मेरे हिसाब से आ ही जाने, जो दस उन्होंने लिमिट दी है उतने तो आ ही जाएँगे मेरे हिसाब से, या फिर उससे ज्यादा ही आ जाएँगे। तो अभी आप इस बंदे के साथ कन्वर्सेशन आगे ले जा सकते हो। आ, आप इसको बोलो हेलो यार, आ, आ, आप अपने जो सीवी है, सीवी तो आपको ईमेल पे आ जाती है, अभी इसने अप्लाई किया तो मेरे ईमेल पे मेरे को सीवी आ गई होगी, तो आप अपनी सीवी शेयर करो। सीवी में सारी चीजें लिखी हुई होती है, कहाँ कहाँ पे इन्होंने काम किया है, कहाँ से रहते हैं, सारी चीजें लिखी होती है, एक्सपीरियंस वगैरह सब लिखा होता है, इनका एजुकेशन बैकग्राउंड वो सब सब लिखा होता है, ठीक है। तो सीवी तो इनसे आप मांग लो, थोड़ा प्रोफेशनल लगता है सीवी मांगना, ऐसे ही आप बात करने लगोगे तो वजन नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो वजन डालने के लिए भले ही आपको सीवी की जरूरत नहीं है, लेकिन थोड़ा इसके सामने वजन बढ़ाने के लिए सीवी मांग लो इससे, ठीक है, थोड़ा अच्छा लगता है। सीवी मांग लो, उसको देखना है देखो, नहीं देखना है मत देखो, इसके साथ बात आगे करो, नंबर वगैरह एक्सचेंज कर लो, सैंपल ले लो, आ, और उसके बाद आप कर सकते हो आगे की चीजें अपने एंड से, ठीक है। तो इस तरीके से होती है जॉब पोस्टिंग। हम्म, यहाँ पे भी चार लोगों ने देखा, चार में से एक ने अप्लाई कर दिया, ठीक है। LinkedIn की एक अच्छी बात क्या है कि ये जो जॉब पोस्टिंग है उन्हीं को दिखाता है जि, जिनकी प्रोफाइल पे सीधा सीधा लिखा हो I am I am looking for the job, ठीक है। यहाँ पे आप सीधा सीधा प्रोफाइल पे लिख सकते हो कि मैं जॉब ढूंढ रहा हूँ कंटेंट राइटिंग में, तो वो उसी को दिखाता है जिनकी प्रोफाइल पे ये किया हुआ है कि वो करंटली जॉब के लुक देख रहे हैं, उनको दिखाता है जॉब पोस्टिंग, तो अपने को जल्दी मिल जाते हैं एप्लीकेशंस। फेसबुक पे मोस्टली क्या होता है, वो उन लोगों को भी दिख जाती है जो पहले से काम कर रहे हैं, तो यहाँ पे वो चीज नहीं होती। अभी देखो ये यहाँ पे लोग भी दिख रहे हैं किन किन्होंने मेरा देखा है, तो इस तरीके से चीजें होती है, ठीक है। तो यहाँ पे वेब एप्लीकेशंस, हाँ यार मैं इसी के बारे में बात कर रहा था, ठीक है। वो आपको ईमेल चूज करना है वहां पे। एक्चुअली पहले ये ऑप्शन आ, मतलब अलग होता था, ये ऑप्शन वहां पे दिखाया जाता था, अभी नहीं दिखाया जा रहा है। तो देखो आ, मैं ना क्लास इससे पहले ली नहीं है तो मैं लेना थोड़ा मेरे लिए डिफिकल्ट हो रहा है। आप समझो बात को, इसकी रिकॉर्डिंग अवेलेबल होगी तो वहां पे आप दोबारा देख लेना, ठीक है।
तो देखो ये चीज मैं बोल रहा था वहां पे जहाँ पे हम लोगों ने मेरा ईमेल डाला था सपोर्ट वाला, तो वहां पे पहले ये चीज भी सिलेक्ट करने के लिए आती थी कि मैनेज जॉब फ्रॉम LinkedIn, अभी नहीं आ रही है और अभी ये फीचर आपको एज डिफॉल्ट मिल रहा है, ठीक है। तो आपको ईमेल पे भी मिलेगा और यहाँ पे भी आपको अपनी जो अप्लीकेंट्स हैं वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। ये, ये देखिए यहाँ पे क्या होता है, अभी इन दोनों ने अप्लाई किया है जॉब के लिए, ठीक है। वो बंदा जो था, आ, जिन, जिन, जो मैंने आपको दिखाया था उसने अप्लाई नहीं किया था शायद, उसने सीधा मेरे को इनमेल किया था। ये, ये प्रीमियम फीचर है, सबको नहीं मिलता है, तो ये प्रीमियम फीचर है। तो उसने मेरे को सीधा इनमेल किया था, उसने जॉब के लिए अप्लाई नहीं किया, इनमेल करके सीधा भेज दिया मेरे को। तो अभी हम बात कर लेते हैं जॉब को जिसने अप्लाई किया। तो ये वो बंदे हैं जिन्होंने अप्लाई किया है। यहाँ पे देखिए मेरा ऊपर का दिख रहा है, चार लोगों ने देखा, उसमें से दो ने अप्लाई कर दिया। आ, तो अभी आप इसके, आप यहाँ पे आके देख लीजिए, आपको चीजें सारी दिखाई देती है। देखो मैडम का रिज्यूमे है और रिज्यूमे को आप डाउनलोड करके देख सकते हो, डाउनलोड करके देख लो, इसके अंदर सारी चीजें लिखी होती है। रिज्यूमे मतलब वो चीज होती है जो आप जॉब अप्लाई करने से पहले भेजते हो, उसको एक तो सीवी बोलते हैं और दूसरा रिज्यूमे बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इन्होंने क्या क्या किया है, वो सारी चीजें इन्होंने मेंशन कर दी यहाँ पे। आ, सारी चीजें इन्होंने कब से कब तक क्या क्या काम किया था, और ये सारी चीजें वेरीफाई हो जाती है। ऐसा नहीं है कि यार कोई बंदा यहाँ पे बैठा है LinkedIn पे और कुछ भी डाल रहा है, मतलब कि मैंने फलानी जगह पे काम किया है, ये किया है, वो किया है और उसने काम नहीं किया है। ऐसी चीजें बहुत कम होती है यहाँ पे। तो ये तो मतलब किया ही होता है इन लोगों ने। अभी ये मैडम का जो है, इन्होंने इतनी जगहों पे बोला है कि मैंने, मेरे को इतना एक्सपीरियंस है। तो आप जब इनके साथ आगे बात करोगे तो ये आपके साथ वो कॉन्ट्रैक्ट वगैरह भी आपको शेयर कर देगी, या फिर उसकी इमेज खींच के आपको भेज देगी कि देखिए पर्टिकुलर कंपनी के साथ पर्टिकुलर टाइम पे मैंने ये कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था, और आप उससे ये चीज वेरीफाई कर सकते हो। या फिर अगर नहीं, वो तो मतलब मोस्टली यहाँ का बंदा कोई करेगा नहीं। जैसे अभी मेरे साथ क्या होता है, आ, मैं जब जॉब मतलब अपनी जब राइटर ढूंढता हूँ ना आ, किसी अच्छे प्रोजेक्ट के लिए, ठीक है, अगर छोटा मोटा प्रोजेक्ट है तो तो कोई दिक्कत नहीं, हम ले लेते हैं ऐसे ही। अगर कोई अच्छा प्रोजेक्ट है बड़ा, जहाँ पे हमको जिम्मेदार आदमी चाहिए, तो हम क्या करते हैं, इनकी जो पहली कंपनीज रहती है, जैसे यहाँ पे एक कंपनीज है कॉलेज दुनिया, तो हम यहाँ पे इनको पूछते हैं पहले कि आपके मैनेजर कौन थे उस टाइम पे, ठीक है, आ, और उस मैनेजर से कनेक्ट कर लेते हैं और उनको सीधा सीधा बात कर लेते हैं कि भाई ये मैडम आपके यहाँ पे किस तरीके से काम करती थी, इनका बिहेवियर क्या था, वो सारी चीजें हम लोग पूछ लेते हैं। तो ऐसा भी वेरिफिकेशन होता है। मोस्टली आप लोगों को वो आप करोगे भी नहीं और करने की जरूरत पड़ेगी भी नहीं, आ, क्योंकि ये मतलब आप लोगों को मतलब उतना करने जाओगे तो बहुत खर्चा हो जाएगा, खामखा का टाइम भी वेस्ट हो जाना है। तो आप ऐसे ले लो इनको सीधा सीधा सीवीज देख के लोगों के, ठीक है। यहाँ पे पूरी चीजें लिखी हुई है इनकी।
आगे इनका नंबर लेके इनके साथ आप बात कर लो। मोस्टली ऑफिस आवर में करना, रात को आप जॉब पोस्ट करते हो तो एप्लीकेशन बहुत सारी आ जाती है, तो इसका मतलब ये नहीं होता है कि आप रात को ही उनको कॉल कर लो, ठीक है। तो मतलब तो सुबह आप मतलब दस के बाद आप कॉल करोगे ना तो मोस्टली आपको आंसर मिलने का जो चांसेस है वो बहुत अच्छे होते हैं, ठीक है। आ, अगर आपको इनकी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन तो देखो यहाँ पे तो लिखी है, सीवी पे तो लिखी होती है मोस्टली, आप मांग भी सकते हो, इनकी प्रोफाइल पे भी लिखी होती है, और एडिशनल इन्फॉर्मेशन के लिए आप इनकी प्रोफाइल भी चेक कर सकते हो। प्रोफाइल पे तो वैसे सारी ही चीजें लिखी होती है, प्रोफाइल पे सारी चीजें लिखी होती है, इन्होंने क्या क्या काम किया है, कहाँ कहाँ से मतलब आ, अभी तक एक्सपीरियंस लेके आए हैं, इनके स्किल सेट क्या है। मोस्टली यहाँ पे रिव्यूज भी होते हैं जो इनके पहले क्लाइंट है उन्होंने दिए होते हैं। अभी अभी देखिए यहाँ पे आपको दिखाने के लिए बहुत अच्छी चीज मिल गई, ठीक है। सेवेंटी सेवन कनेक्शन है भाई के, संदीप भाई के, तो मोस्टली मैं बता रहा हूँ ये आपको मिल जाने हैं। अगर इस तरीके का बंदा अगर अप्लाई करता है, ठीक है, जिसके बहुत कम कनेक्शन है और नया नया LinkedIn पे आया है, तो मोस्टली तीस पैसे में मिल जाते, लेकिन ये बहुत कम होता है, ठीक है। बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो चालीस पैसे से नीचे मुझे नहीं लगता काम करेंगे, अगर करते भी हैं तो ऐसे बहुत कम मिल जाते हैं, ये आराम से कर लेंगे, ठीक है। आप प्रोफाइल देख के जज कर सकते हो कि बंदा, आ, बंदे को क्या प्राइसिंग देनी है। हुँ? यहाँ पे देखो कवर फोटो नहीं लगाए, इनको एक्सपीरियंस कुछ खास है नहीं। ये देखो इनकी जैसे ही इंजीनियरिंग है जो भी है ये हो गया, उन्होंने यहाँ पे जॉब की और वो भी जॉब इनकी कंटेंट राइटिंग में नहीं है, आ, ये कुछ और ही थे, सपोर्ट में थे। और अभी तो आप यहाँ पे ये चीज भी एक्सपेक्ट कर सकते हो कि भाई अब बंदा अगर इस डोमेन से है ही नहीं तो फिर अगर इस डोमेन से नहीं है तो मोस्टली इसको एक्सपीरियंस भी कम होगा और आपको इसके ऊपर बहुत ज्यादा टाइम देना पड़ेगा, मतलब आपको इसको सिखाना पड़ेगा, या फिर ऐसे भी हो सकता है कि इनका प्रोफेशनल करियर और है कुछ और ये आ, मतलब पार्ट टाइम कंटेंट राइटिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो दो चीजें यहाँ पे होती है। इनको आ, लेने से पहले अगर ऐसी प्रोफाइल्स है तो आप लेने से पहले आपको आ, बहुत प्रॉपरली वेरीफाई करना होता है, ठीक है, कि ये आ, काम के लिए आ, मतलब है तैयार, ये काम कर सकते हैं आपके लिए। आ, अगर कोई बंदा है जिसका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा दिख रहा है तो फिर आपको उतना इसको मतलब वेरीफाई करने की जरूरत नहीं पड़ती। अगर उसके आप सैंपल लिखो भी नहीं, लिखवा चीज है कि वो आपके लिए काम कर लेगा। लेकिन अगर ऐसा बंदा है जिसका कोई और डोमेन है और वो कंटेंट राइटिंग में आ रहा है, मोस्टली कंटेंट राइटिंग में होता भी यही है कि हर लोगों को कंटेंट राइटिंग ही करनी है, तो मोस्टली राइटर इसकी वजह से चैलेंजिंग हो जाता है अच्छा राइटर ढूंढना, ठीक है। तो आप इन अगर ऐसा बंदा आपको अप्लाई करता है तो मोस्टली आपको उनसे सैंपल लिखवाना चाहिए। सैंपल लिखवाने के बिना आ, इनका ऑनबोर्ड अगर करोगे तो बाद में प्रॉब्लम ही होगी, क्योंकि ये भी नहीं पता कि इन्होंने इससे पहले एक भी आर्टिकल लिखा है या नहीं है।
तो इसके लिए आप वो क्वेश्चन वगैरह डाल सकते हो, वो फ़िल्टर वगैरह डाल सकते हो, ठीक है। स्टार्टिंग में जॉब पोस्टिंग के टाइम पे अगर ध्यान रखोगे, जैसे मैंने ये जॉब रैंडमली पोस्ट की थी, मतलब सीधा क्लिक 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 करके पोस्ट कर दिया खाली दिखाने के लिए, तो देखो मेरे को वो बंदा आ गया जो इस डोमेन में ही नहीं है। अगर आप जॉब पोस्टिंग ही ठीक से करते हो ना, तो ऐसे बंदे पहले ही टल जाते हैं जो मतलब जिनको मतलब एक्सपीरियंस नहीं है, ठीक है। तो इसको कर लेता हूँ मैं बैक यहाँ पे। हाँ देखिए यहाँ पे, अरे बाप रे, देखिए आप, आपको दिखाने के लिए चीजें अच्छी हो गई यहाँ पे। मैंने जैसे बोला था यहाँ पे एप्लीकेशंस आ गए छह, ठीक है। एक नॉर्मल जो ब्लॉगर होता है ना, जो मतलब नया नया काम कर रहा है, ठीक है, नया नया काम अपना स्टार्ट कर रहा है, इन छह में से एक तो आपको मतलब जम ही जाएगा राइटर, एक राइटर तो मिनिमम जम ही जाता है, क्योंकि सारे लोग पहले से जॉब पोस्टिंग काफी स्पेसिफाइड होती है कि मेरे को ये चाहिए वो चाहिए, आ, मतलब टेक्निकल राइटर चाहिए, इतने साल के एक्सपीरियंस वाला चाहिए, तो मोस्टली स्पेसिफाइड लोग ही आते हैं। तो इनमें से एक आपको जम ही जाता है। और LinkedIn ने जैसे अभी दस बोला था, तो दस तो एप्लीकेशन मेरे को आ ही जाएँगे, ठीक है, रोज के। अगर आप कल वेट करते हो, नहीं मंथली था शायद, तो दस एप्लीकेशन तो मेरे को मिल ही जाएँगे अगले तीस पैंतीस मिनट में। तो बात करने का तो तरीका सेम होता है, आपको खाली उनकी प्रोफाइल वेरीफाई करनी है अच्छे से, ठीक है प्रोफाइल एक्सपीरियंस है वो आपकी जो निच है उससे मैच करता है क्या, और उसके बाद आप आ, जाने के लिए तैयार हो, मतलब इनको ऑनबोर्ड करने के लिए तैयार हो, ठीक है। तो अभी देखिए एक और चीज होती है, पता नहीं यहाँ पे बताना वो चीज, वो चीज ठीक है कि नहीं है, नहीं पता मेरे को। अब अगर बल्क हायरिंग करनी है आपको, ठीक है, बल्क हायरिंग का एक और तरीका होता है और वो काफी कन्वीनियंट तरीका है हायरिंग करने का, लेकिन उसमें वही बात आ जाती है, आपको थोड़ी इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी उसके अंदर। अगर आपको बल्क हायरिंग करनी है, अगर 20 25 30 राइटर लेने हैं और आप चाहते हो कि भाई आप काम ना करो, आप बिजी हो कहीं पे और आपको राइटर मिल जाए, ठीक है, तो यहाँ पे चीज आ जाती है भाई फ्रीलांस एचआर की। फ्रीलांस एचआर होते हैं या फिर फ्रीलांस एचआर सर्विसेज प्रोवाइडर होते हैं, जो कंपनीज होती है जो एचआर लेके बैठी होती है फ्रीलांस एचआर, ठीक है, या फिर फ्रीलांस एचआर होते हैं, जैसे कंटेंट राइटिंग की भी कंपनीज होती है जैसे मैं चला रहा हूँ, और फ्रीलांस कंटेंट राइटर भी होते हैं। तो आप दोनों में से किसी एक को हायर कर सकते हो, उनको दस पांच हजार रुपए दे दो, मोस्टली पांच हजार रुपए लेते हैं, पांच से छह हजार रुपए लेते हैं इंडिया वाले, बाहर के ज्यादा लेते हैं, तो पांच से छह हजार रुपए उनको दे दो, उनको बोलो यार मेरे को दस राइटर चाहिए, वो लोग आपको दस राइटर ला के दे देते हैं। अब उनकी जिम्मेदारी होती है कि वो दस राइटर आपके यहाँ पे टिकेंगे, आपकी जो जॉब, आपको जो रिक्वायरमेंट है, आपको जिस टाइप का आदमी चाहिए उस टाइप के जो राइटर है वो आपको ला के देते हैं, ये उनकी जिम्मेदारी होती है, ठीक है। फ्रीलांस एचआर मतलब क्या होता है, एचआर ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट होता है, एचआर मतलब ये लोग ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट करते हैं। कंपनीज में भी इनका यही काम होता है कि भाई आप लोगों को आ, मतलब आ, जो एक कंपनीज की मैनफोर्स है ये उसको वर्कफोर्स है उसको वो मैनेज करेंगे। तो अभी अगर हम यहाँ पे फ्रीलांस एचआर डालते हैं ना, फ्रीलांस एचआर देखिए यहाँ पे ये जो होता है, ये फ्रीलांस एचआर होता है, यहाँ पे आप पीपल कर दीजिए। इन, इनमें से आप किसी को भी हायर करोगे ना, किसी को भी आप हायर कर सकते हो, इनके साथ कनेक्ट करो। मोस्टली ये लोग बहुत एक्टिव होते हैं, रिक्वेस्ट सेंड करोगे दस मिनट में ही अप्रूव हो जाएगी आपकी रिक्वेस्ट, ठीक है, कनेक्शन रिक्वेस्ट। और कनेक्शन रिक्वेस्ट सेंड करने, अप्रूव होने के बाद आप इनके साथ बात कर सकते हो। ये लोगों का काम ही यही होता है कि भाई ये आपको ढूंढ के दे दे, ठीक है, आ, करेक्ट मैनफोर्स ढूंढ के दे दे, ठीक है। आ, यहाँ पे भी आपको थोड़ा निच स्पेसिफाइड होके ढूंढना पड़ता है, मतलब जैसे ये हॉस्पिटलिटी में ही आ, मतलब एचआर है तो ये कंटेंट राइटर ढूंढ नहीं पाए, मतलब इनका काम नहीं है। तो आप वहाँ पे प्रॉपर देख के, प्रोफाइल देख के, जैसे ये वाला इन्होंने कुछ मतलब स्पेसिफाई नहीं किया है, तो इनको आप आउटरीच कर सकते हो, इनको अपनी रिक्वायरमेंट बता दो और इनका काम होता है कि ये ढूंढ देती है आपके लिए राइटर। आप अपनी रिक्वायरमेंट बता दो और आप साइड में हो जाओ, कुछ टाइम फ्रेम ये चार लोग से आपको बता देते हैं कि इतने टाइम फ्रेम में आपको राइटर मिल जाएंगे और इतने में आपको मिल जाते हैं। राइटर मिलने के बाद पेपर वर्क वगैरह भी ये लोग आपको सजेस्ट कर देते हैं, आपको उनके साथ अगर कुछ करना है, प्रॉपर कॉन्ट्रैक्ट वगैरह साइन करना है तो ये लोग भी आपको बता देते क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, इनका काम होता है वो, तो ये लोग आपको लाके दे देंगे, ठीक है। आ, बाकी कॉन्ट्रैक्ट वगैरह जिन लोगों को राइटर रखना है ना बहुत दिनों के लिए अच्छे से, मतलब जिनका काम स्टेबल है और जो पर मंथ पे कर सकते हो, वो लोग कॉन्ट्रैक्ट बना लीजिए, और जो नहीं कर सकते ना वो कॉन्ट्रैक्ट मत बनाइए, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट में ये चीज भी डालनी होती है कि आप कितने दिनों के लिए जॉब मतलब दे रहे हो उनको, जैसे एक टाइल आपका प्रोजेक्ट कितने दिनों तक चलेगा, एक साल तक चलेगा, छह महीने के लिए चलेगा, तो राइटर बोलते हैं ये चीज डालने के लिए। या तो आप अगर कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रहे हो और आपका वर्क अगर स्टेबल नहीं है तो आप ये कर सकते हो कि आप उनको आ, वो चीज कॉन्ट्रैक्ट में डालो मत, क्योंकि डालने के बाद और नीचे दोनों साइन हो जाने के बाद आप भी लायबल हो जाते हो कि उसको आप पर्टिकुलर टाइम के लिए रखोगे। अगर नहीं रखोगे तो वो चीज मतलब अब कोई कुछ कर तो लेता नहीं है किसी का, लेकिन वही चीज मतलब थोड़ी अनप्रोफेशनल हो जाती है, ठीक है। ऐसे फ्रीलांस एचआर के जैसे फ्रीलांस एचआर सर्विसेज प्रोवाइडर होते हैं, ठीक है, कंपनीज होती है। अगर आपको बहुत ही ज्यादा चाहिए तो वो कंपनीज आपकी हेल्प कर देगी। आप सीधा सीधा गूगल पे सर्च करो फ्रीलांस एचआर सर्विसेज प्रोवाइडर और वो लोग आपका काम कर देंगे, उनकी जो भी फीस होती है पर्टिकुलर फीस दे देने के बाद, ठीक है। अभी अपना जो नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है राइटर को किस तरीके से इंटरव्यू करना है, मतलब राइटर का किस तरीके से इंटरव्यू लेना है। आ, तो देखो इंटरव्यू तो मोस्टली कंपनीज में क्या होता है, जैसे मैंने अभी तक इंटरव्यू लिया है लेकिन एंड में राइटर मेरे पास पहुंचता है। जैसे अभी कुछ लोग हैं जो साथ में काम करते हैं, लो, लो, वो लोग ये काम देख लेते हैं। तो इंटरव्यू मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से होता है। अभी आपका तो वो सारे स्टेजेस होंगे नहीं, आप लोग तो सीधा बात कर लोगे। तो इंटरव्यूज में आप पूछ लो भाई उनसे कि आ, अभी आप करंटली कहीं पे काम कर रहे हो क्या। मोस्टली फ्रीलांसिंग में क्या होता है, बंदे कहीं पे कहीं और पे काम करते हैं, कहीं और जगह पे, और वहाँ से फिर वो वो सोचते हैं कि भाई ऑफिस से आने के बाद मैं आपका काम करूँगा। तो मोस्टली वैसे राइटर को टालना चाहिए क्योंकि वो बंदा थका हारा आता है, पता नहीं ऑफिस में क्या होता है रोज रोज का, तो कुछ भी हो सकता है ना ऑफिस में, मतलब वर्कलोड हो सकता है, कुछ हो सकता है। तो वो बंदा फिर रात को आने के बाद उसका मूड तो होगा नहीं, तो वो आपके लिए काम मतलब करेगा नहीं ठीक से, ठीक है। तो जो बंदे कहीं पे पहले से एम्प्लॉयड है और चाहते हैं कि पार्ट टाइम वो जॉब करेंगे, तो उनको आपको मोस्टली टाल देना चाहिए। अगर कोई कॉलेज वाला बंदा है, अगर कॉलेज में जाता है और वो बोल रहा है कि भाई उसको काम करना है आपके साथ और वो कॉलेज से आने के बाद कर देगा, तो आप उसको कम प्राइस पे हायर कर सकते हो, क्योंकि कॉलेज वाले बंदों के लिए पॉकेट मनी चाहिए होता है। अगर कम प्राइसिंग पे देख रहे हो तो अगर आपको कोई एप्लीकेशन आ जाती है कॉलेज वाले बंदे की तो उसको सीधा उठा लो, वो लोग मान भी जाते बातें मोस्टली, मतलब आ, वो लोग मान जाते हैं क्योंकि उनकी स्टार्टिंग की करियर होती है, करियर उनका स्टार्ट हो रहा होता है, तो चीजें वो मतलब अच्छे से समझते हैं, वो सीखना भी चाहते हैं और का, काम आपका वो टाइम पे भी कर देंगे और आप आ, आपकी सारी चीज सुन भी लेंगे, ठीक है। तो मोस्टली अगर कॉलेज स्टूडेंट है तो ले ही लो उसको, मतलब कम प्राइस पे अगर आप ढूंढ रहे हो। आ, दूसरा आप इनसे सैंपल मांग लो इंटरव्यू के टाइम पे, सैंपल तो पहले ही मांग लोगे, उसको प्रॉपर वेरीफाई करो। मोस्टली अभी मैंने क्या देखा है पिछले आ, दो चार महीनों में मेरे साथ क्या हुआ, जब हम लोगों ने जॉब पोस्टिंग की तो हमको फेक सैंपल मिले। जैसे मेरा खुद का ही पोर्टफोलियो एक बंदे ने मेरे को मेल कर दिया उसका पोर्टफोलियो बोल के। अभी स्टार्टिंग में क्या था, जब मैं फ्रीलांसिंग करता था ना, उस टाइम पे मैंने क्या किया था कि बहुत सारे लोगों को मेरा पोर्टफोलियो मैंने मेल किया था, और ऐसे बहुत सारे राइटर होते वो जो अपना पोर्टफोलियो किसी को मेल करते और कुछ फ्रॉड बंदे क्या करते उसी पोर्टफोलियो को डाउनलोड कर लेंगे और उसको जैसा का वैसा अपने रिक्रूटर को डाल देते। तो मेरे साथ क्या हुआ, मेरा ही पोर्टफोलियो किसी ने मेरे को ही मेल कर दिया अपना बोल के। तो पोर्टफोलियो वेरीफाई करना भी मतलब बहुत अच्छी आ, मतलब बहुत मेन चीज है। आपको ये वेरीफाई करना होगा कि उसी ने वो लिखा है कि नहीं लिखा है। उसके लिए आप उसको सीधा सीधा बोलो जहाँ पे पब्लिश हुआ है वहां पे आपका नाम है क्या। नाम मोस्टली होता नहीं है क्योंकि सब लोग गोस्ट राइटिंग करते हैं, क्योंकि अभी आप भी हायर करोगे तो नाम तो उनको दोगे नहीं। तो सीधा सीधा आप उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट जो होता है साइन कंपनीज के साथ वो मांग लो, अगर कॉन्ट्रैक्ट है तो चीजें ठीक है। आ, दूसरी बात है, आप अगर कॉन्ट्रैक्ट भी नहीं है तो आप उनको बोलो भाई मेल कम्युनिकेशन हुई होगी तो उसका स्क्रीनशॉट दे दो कंपनी के ऑफिशियल मेल का, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ हो जाता है वेरिफिकेशन अगर आप करना चाहो तो, ठीक है। दूसरा होता है यार पासवर्ड का एक ब्लॉग लिखवा लो, उनको बोल दो अगर हम लोगों को अच्छा लगा तो हम लोग पे कर देंगे। जैसे अगर आपको दस एप्लीकेशन आई है, आप दसों के दसों से लिखवा सकते हो, ठीक है। अलग अलग टाइटल पे लिखवा लो, अगर मतलब अभी ये चीज थोड़ी अनएथिकल है, लेकिन अगर अलग अलग टाइटल पे लिखवा लो आ, मतलब आपको काम ही आ जाएगा आगे जाके। मतलब अगर आपने एक को हायर किया तो दस तो अल्टीमेटली मतलब मिल जाते हैं अगर आपको करनी है वो चीज तो, ठीक है। आ, तो पाँच सौ पाँच सौ के आप ब्लॉग लिखवा सकते हो, पाँच सौ वर्ड का कोई भी ब्लॉग लिख देता है आपको, मतलब आ, उनको पेमेंट कर देनी है, ठीक है। अगर अच्छा लिखा है तो पेमेंट आप उनको कर दीजिए, उनको पहले बोल दीजिए भाई अगर अच्छा लगा है, अच्छा लगेगा अगर हम लोग आपको हायर कर रहे हैं तो ये पेमेंट में इंक्लूड हो जाएगा, नहीं तो फिर अगर कंटेंट ठीक नहीं लिखा है तो फिर ये रिजेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अगर अगर मोस्टली क्या होता है, अभी और एक चीज है देखो, मोस्टली ना लोग बड़ी बड़ी कंपनीज के नाम लेते हैं कि हमने इनके लिए काम किया, उनके लिए काम किया है, तो वो सब चीजें भी वेरीफाई कर लो, ठीक है। अगर कोई ज्यादा ही बोल रहा है तो तो वेरीफाई कर ही लो कॉन्ट्रैक्ट वगैरह से, जैसे मैंने आ, पहले बोला है, हाँ ठीक है। और उस बंदे को टालो भाई जो पहले कहीं पे काम कर रहा है, ठीक है, वो आपका काम नहीं करने वाला है, वो डीले करते वो लोग जो पहले कहीं पे काम कर रहे हैं और साथ में रात में आपके लिए काम करेंगे, तो उन लोगों को टालो, ठीक है। और किसी को एडवांस में पे मत किया करो। एडवांस में पे करने के बाद क्या होता है, कैसा भी कंटेंट आए आप लोगों को ले लेना होता है। स्टार्टिंग में तो कम से कम एडवांस में पे मत करो। और जब भी किसी को हायर कर रहे हो तो कॉन्ट्रैक्ट उनके साथ बना लो, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट का जो टेम्पलेट होता है, क्या लिखना है क्या नहीं लिखना है, मैं आपको ग्रुप में अभी थोड़ी देर में डाल दूंगा एक डॉस फाइल, आपको खाली वहां पे नाम चेंज करने हैं और साइन ले लेनी है। साइन मोस्टली वो होता है कि बंदे साइन करते हैं, उसका फोटो खींचते हैं और फिर उसको वहां पे पीडीएफ में चिपका देते हैं और वो मेल पे भेज देते हैं। तो इस तरीके से कुछ कॉन्ट्रैक्ट साइन होता है आ, कंपनीज का, राइटर्स के बीच में, ठीक है। तो मैं अभी जो कॉन्ट्रैक्ट भेजूंगा आपको खाली उस पर नाम रिप्लेस करने हैं और राइटर को दे देना है, ठीक है। तो उस तरीके से कॉन्ट्रैक्ट फिर हो जाता है शेयर। अभी अभी बात करते हैं राइटर की पे प्लानिंग की, ठीक है। आप किस तरीके से राइटर को पेमेंट कर सकते हो जिससे कि आप जो पे कर रहे हो उसका आपको पूरा मतलब बेनिफिट हो। तो पे में क्या होता है, मोस्टली जो राइटर्स का पे होता है वो पेपर वर्ड होता है, मतलब जितने वर्ड उन्होंने लिखे हैं उसने कि आप पेमेंट करते हो उनको, ठीक है। ये तो एक सीधा साधा तरीका हो गया, लोग सब लोग करते हैं। दूसरा होता है सैलरी। अब सैलरी पे आप किसी आदमी को ले रहे हो ना, तो आप उसको काम दो या ना दो, आ, मतलब अगर आप काम दे भी नहीं पाए, मोस्टली हम लोगों के पास काम होता ही है ब्लॉगर्स के पास, लेकिन अगर आप दे भी नहीं पाए तो भी आपको पेमेंट पूरी करनी होगी उसके एंड, मंथ के एंड में, ये जॉब की तरह, ठीक है। तो सैलरी बेस पे तो मुझे नहीं लगता मीटिंग में कोई लेगा, तो टालो उसको, ठीक है। नहीं तो बाद में क्या होता है, आपको सैलरी फिर दे ही देनी पड़ती है, हम्म। तो उसको पालो अभी, उसको टालो, ठीक है। आ, अभी जो तरीका है, एक और तरीका होता है, उसको बोलते हैं pay for the particular amount of word, जो मैं मोस्टली प्रीफर करता हूँ, ठीक है। इसमें क्या होता है, देखो जैसे एक राइटर है, ठीक है, और मैं एक राइटर को भी हायर कर रहा हूँ, तो मैंने उसको बात कर ली, भाई देखो मेरे को चाहिए मंथ के साठ हजार वर्ड, ठीक है, साठ हजार वर्ड चाहिए, पे मंथ के नहीं चाहिए मेरे को, चाहिए टोटल साठ हजार वर्ड, ठीक है। और मेरे को पेमेंट करनी है, मैं आपको पेमेंट करूंगा, आ, इसके लिए आप गेस कर लीजिए हम पच्चीस हजार रुपये हम पेमेंट कर रहे हैं, ठीक है। और जो ड्यूरेशन होगा, ड्यूरेशन होगा।
जो ड्यूरेशन होगा वो ड्यूरेशन होगा समझ लो साठ दिन का आप पकड़ लो, ठीक है। तो अभी इसमें क्या होता है, इसको बोलते हैं भाई pay for the particular amount of word, ठीक है। इसमें क्या होता है, आपके पास साठ दिन है, ठीक है, साठ दिन में आपको इनसे साठ हजार वर्ड लिखवाने हैं और पच्चीस हजार की पेमेंट होगी। और इनको आप पहले बोल दो कि भाई जब तक साठ हजार वर्ड होते नहीं हम आपको कुछ पे नहीं करेंगे, लेकिन हम आपको साठ दिन में साठ हजार वर्ड दे देंगे लिखने के लिए। तो इसमें क्या होता है, आपको टाइम मिल जाता है, ठीक है। और उनको बोलो कि जैसे ये साठ हजार वर्ड खत्म हो जाते हैं हम नया कॉन्ट्रैक्ट बना लेंगे जो और साठ हजार वर्ड का होगा या फिर एक लाख वर्ड का होगा, और उस पर भी इस तरीके से चीजें होगी, कितने वर्ड है, कितनी पेमेंट है उस वर्ड के लिए और कितना टाइम है, ठीक है। इस पे इसका एक फायदा है कि आप लोगों को बार बार पेमेंट नहीं करनी पड़ती है। आ, एक बार कॉन्ट्रैक्ट बना लोगे ऐसा वाला तो सीधा साठ हजार के बाद ही पेमेंट करनी है, वो पेमेंट की झिकझिक थोड़ी खत्म हो जाती है। देखो अभी आ, ऐसे लगता है कुछ लोगों की पेमेंट करना कौन सी बड़ी बात है, मतलब सीधा गूगल पे उठाऊंगा कर दूंगा, ठीक है। वो चीज होती नहीं है, मतलब पूरा मतलब क्या बोलते उसको, बंदा परेशान हो जाता है हर आर्टिकल पे पेमेंट करते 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 करते, और ट्रांजेक्शन भी बढ़ जाते हैं। तो बेटर है इस तरीके से कॉन्ट्रैक्ट बना लो, सीधा साठ हजार हो जाती है पेमेंट कर देना, ठीक है। तो इस तरीके से आप कर सकते हो मैनेज। इसमें मोस्टली अपना फायदा होता है, ठीक है। राइटर को यहाँ पे दिखता है साठ दिन है, आराम से लिख लूंगा, और साथ में कोई और एक क्लाइंट भी ले लूंगा, क्योंकि अगर साठ दिन में मेरे को साठ हजार वर्ड लिखने तो होते हजार ही वर्ड है, और मेरे को लिखने आ, आ, मतलब मैं ढाई हजार वर्ड लिख सकता हूँ, तो मैं मोस्टली एक और क्लाइंट ले लेता हूँ, तो राइटर भी कंफर्टेबल होता है, आप भी कंफर्टेबल होते हो। तो इस तरीके से आप कुछ कॉन्ट्रैक्ट बना सकते हो, ठीक है। अब रही बात राइटर, अभी राइटर आप लोगों ने हायर कर लिए, ठीक है, आपको जो जितने चाहिए, दो तीन चार जितने भी चाहिए आप लोगों ने राइटर हायर कर लिए। अभी रही उनके मैनेजमेंट की बात, ठीक है। अभी मैनेजमेंट में क्या होता है, मैनेजमेंट में मोस्टली मेरा क्या सिनेरियो रहता है, मैनेजमेंट में मैं क्या करता हूँ, जैसे अभी मैनेजर की बात आ जाए, ठीक है, यहाँ पे अगर आप आप खुद मैनेज नहीं कर सकते, आपके पास टाइम नहीं है, तो आप किसी बंदे को रख सकते हो जो कंटेंट आ रहा है उसको पढ़े, वेरीफाई करे और आपके ब्लॉग पे आपको सेटअप करके दे दे। अब वो बंदा आपको इन्हीं राइटरों में से मिल जाता है। राइटर है, अगर कोई अच्छे से काम कर रहा है तो आप उसको मैनेजर बना दो, उसको चीजें सिखा के आपकी एक दो महीने की ट्रेनिंग दे के उसको मैनेजर बना दो, और वो बंदा फिर आप आपके लिए काम करेगा एज अ मैनेजर, ठीक है। आपके लोग आपकी आ, इसको ये करेगा, क्या बोलते हैं, वेरीफाई वगैरह कर लेगा। तो मोस्टली मैं क्या करता हूँ, एक मैं होता हूँ, ठीक है, आ, एक मैं होता हूँ, उसके बाद एक मैनेजर होता है मेरा, ठीक है, और एक राइटर होता है। ये ऐसा हम व्हाट्सएप ग्रुप बना लेते हैं, मेरा मैनेजर और मेरा राइटर आपस में बात करके काम करते हैं और मैं खाली उसको देखता हूँ, ठीक है। ऐसे ही हम लोगों के ग्रुप होते हैं। तो इस तरीके से आप कर सकते हो मैनेज, ठीक है। अभी देखो भाई, मेरे को जो बताना था वो मैंने बता दिया, ठीक है। अगर कुछ छूट रहा है ना, आप मेरे को बता सकते, पूछ सकते हो, ठीक है। मैं मेरा हो गया यहाँ पे, अगर किसी को कुछ पूछना है तो आप पूछ सकते हो अभी, ठीक है। अभिलाष भाई।
हेलो हेलो
हेलो हाँ Vishal भाई, मेरी आवाज आ रही है आपको? ओके Vishal भाई, तो कोई क्वेश्चन है तो आप ले लीजिए। मैं करता हूँ अनम्यूट और आप चैट भी अनेबल कर देता हूँ। मैंने एवरीवन कर दिया है, आप पूछ सकते हो। चैट मैंने अनेबल कर दिया, आप पूछ सकते हो।
हाँ बन, बनवीर सिंह का दिख रहा है हाथ ऊपर हैंड रेज दिख रहा है।
जी जी, आप लोग क्वेश्चन पूछिए।
जी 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 भाई
ओके जी सतनाम भाई, आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। मैंने अनम्यूट, आप अनम्यूट करके पूछ सकते हो, कोई इशू नहीं है।
ओके थैंक यू बड़े भाई आपका बहुत अच्छा uh, अपने डिटेल में दिया है ये सारा कुछ।
जी जी।
आपने बोला कि मैनेजर को हम हायर कर सकते हैं।
हम्म।
सो, इसमें एक टेंटेटिव बजट थोड़ा सा शेयर करें कि मेरे पास जैसे आठ दस ब्लॉग्स के आइडियाज़ हैं और कंटेंट के ऊपर मैं अभिलाष भाई से भी मेरा कुछ ना कुछ डिस्कशन डिस्कशन चलता रहता है। बट एक इन्वेस्टमेंट और एक मैनेजर का और कंटेंट राइटर का जो एक ब्लॉग के लिए क्या आप एक आइडिया निकालते हैं कि एक इन्वेस्टमेंट ठीक रहता है कि भाई?
हम्म हम्म। आ, देखो ब- सर मे, मेरा क्या होता है ना मेरा काम क्लाइंट का होता है ठीक है। मे, मेरा खुद के तो ब्लॉग है अब वो तो मैं किसी से भी लिखवा लेता हूँ अब इतने सारे बंदे टीम में है तो। लेकिन मोस्टली मेरा क्लाइंट का काम होता है ठीक है।
हम्म हम्म।
तो क्लाइंट का काम होता है जैसे स्टार्टिंग अगर आप आ, मतलब पीछे जाए जब मैंने कंपनी ये शुरू शुरू की थी ठीक है। आ, तो उस टाइम पे मैंने क्या किया था मेरे मेरे को ऐसे राइटर मिले थे मोस्टली मैं पहले उस टाइम पे फेसबुक पे हायर करता था फिर LinkedIn पे आया राइटर मिले और जो बंदे ठीक से काम कर रहे थे ठीक है आ, जिनको मेरी चीजें समझ में आ रही थी और मेरे क्लाइंट जिनसे खुश थे उन लोगों को मैंने क्या किया फिर उन लोगों को उनके अंडर राइटर हायर करके दे दिए। जैसे मेरे पास पहले चार राइटर काम करते थे जो बहुत अच्छे दोस्त भी बन गए थे मेरे तो मैंने क्या किया चारों के अंडर जब मेरे को अच्छा काम मिला जैसे मेरा क्या था मेरे को unacademy का काम मिला था ठीक है उस टाइम पे मेरे फर्स्ट क्लाइंट थे unacademy बड़े में बाकी ऐसे छोटे मोटे क्लाइंट तो बहुत मिले थे उस टाइम बड़े में unacademy आया तो मैंने इन चारों के नीचे आ, फिर उनको आ, दे दिया। मतलब चारों के नीचे किसी के नीचे अठारह राइटर काम करते थे किसी के नीचे पच्चीस करते थे किसी के नीचे तीस करते थे ऐसे करके टोटल सत्तर की टीम हमारी unacademy पे काम कर रही थी। तो उनका जो बजट था वहाँ पे उस टाइम पे क्या हुआ था मेरे से जो राइटर पे लेते थे आ, कोई राइटर मेरे से चालीस पैसे पे काम करता था कोई सत्तर पे करता था तो उसके हिसाब से मैंने पे डिसाइड किया था। बीस पच्चीस हजार हाँ सैलरी पे मिल जाता है मोस्टली मैनेजर मतलब रा, राइटर को क्या होता है राइटर जब मैनेजर बनता है ना तो वो मोस्टली खुश हो जाता है मतलब उसको लिखना नहीं है अभी अभी खाली लोगों को मतलब लोगों का वेरीफाई करना है। तो मोस्टली वो खुशी खुशी मान जाते हैं कम पैसे में मैनेजर बनने के लिए क्योंकि आपका काम करते करते वो फिर आ, मतलब किसी और का फ्रीलांसिंग राइटर का भी काम कर पाते हैं। अभी मैनेजर की जॉब के लिए ऐसा तो नहीं है ना उसको पूरे फिर दिन भर बैठना पड़ेगा क्योंकि वो शाम को आके भी मतलब आपका काम कर सकता है।
हम्म।
तो मोस्टली ये राइटिंग से तो कम में ही बैठ जाता है अगर आप ठीक बंदा पकड़ लेते हो तो। अगर अगर आप चाहते हो कि आपको स्पेसिफिक मैनेजर मिले तो अगर आप LinkedIn पे अगर मैनेजर का फिल्टर डाल के हायर करते हो ना तो वो मोस्टली फिर महँगा हो जाता है क्योंकि वो एमबीए ग्रेजुएटेड होते हैं जो मैनेजमेंट में होते हैं वो थोड़ा ज्यादा लेते और रही बात ब्लॉग स्टार्ट करने से पहले बजट की ठीक है?
हम्म।
अभी मेरे अभी कुछ ब्लॉग है आ, ये अभिलाष भाई के कोर्स के बाद ही मैंने किए ठीक है? तो वो जो ब्लॉग पे वो वहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ ठीक है? मैं, मैं अभी टॉपिक निकाल लेता हूँ ठीक है? जैसे कि ये टॉपिक वन हो गया टॉपिक टू हो गया और ऐसे टॉपिक सौ है ठीक है? मैं क्या करता हूँ फिर वो चेक कर लेता हूँ एक एक कीवर्ड को मैन्युअली देखता हूँ इस पे क्या क्या लिखा जा सकता है और कितने कितने वर्ड का अप्रोक्सीमेटली ये होगा। टॉपिक की लिस्ट बना लेता हूँ जैसे मेरे को लगा मैंने सौ कीवर्ड निकाले सौ में मेरे को लगा कि भाई मेरे को एक लाख वर्ड इसके लिए चाहिए ठीक है? तो एक लाख वर्ड को आप कर दो जिस तरीके से आपको राइटर मिला है अगर आपको मिला है तीस पैसे से तो आपका तीस हजार में पूरे ब्लॉग का काम हो जाएगा। तो आप उसके साथ सीधा सीधा कॉन्ट्रैक्ट ही बना लो कि मेरे को यार एक लाख वर्ड लिखवाने दो महीने का टाइम तुम्हारे पास है और ये तीस हजार रुपए की पेमेंट है जो तुमको वर्ड कंप्लीट करते मिल जाएगी अगले दिन। तो वो लिखता रहेगा और आपका काम भी हो जाएगा।
हम्म।
अब रही बात मैनेजर की तो उसको तो यार अगर वो बंदा ठीक से काम कर रहा है ना आप उसको मैनेजर बना दो उसके नीचे राइटर हायर कर दो। ऐसे आप स्पेसिफिकली मैनेजर ढूँढने जाओगे तो वो फिर महँगा हो जाता है। मैनेजमेंट वाले लोग
हम्म, तो ये ये जो मैनेजर्स हैं ये मैनेजर्स इन टोटल ये किन किन चीजों के लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं?
हम्म।
क्या ये ग्राफिक्स वगैरह और ये सब कुछ मैनेज करते हैं?
हाँ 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 यार यार
पूरा पेज लेआउट और व्हाट?
जी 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 ये ये पूरा कर देते हैं। देखो मैनेजर का सीन क्या पे होता है बंदा किस तरीके का है उस पर डिपेंड करता है। ठीक है जब मेरे को एक क्लाइंट ने मेरे मैनेजर बनाया था बात है ये प्रोबेबली आ, यार मैं बारहवीं में था ठीक है बारहवीं में था आ, तब मेरे को एक क्लाइंट ने पहली बार मैनेजर बनाया था। मैं उसके लिए काम करता था उसको अच्छा लगा मेरा काम तो उसने मेरे को मैनेजर बना दिया। उस टाइम पे क्या हुआ अब मोस्टली क्या होता है बंदा किस तरीके का है उस पर डिपेंड करता है। अब मेरा क्या चीज था मेरे को पहले से चीजें एक्सप्लोर करना अच्छा लगता था। मैं मतलब बहुत घूम के आया हूँ यहाँ पे कंटेंट राइटिंग में। सबसे पहले यूट्यूब चैनल किया था।
हम्म।
उस टाइम पे क्या हुआ यूट्यूब चैनल के लिए मैंने आ, वीडियो एडिटिंग भी सीख ली थी, इमेज एडिटिंग भी सीख ली थी। बाद में मैं ब्लॉगिंग में गया, वो हुई नहीं, फिर मैं कंटेंट राइटिंग में आ गया। तो मेरे को उस क्लाइंट को मेरे को कुछ सिखाना नहीं पड़ा, क्योंकि मैं यूट्यूब से आया था तो मेरे को ग्राफिक डिजाइनिंग आती थी और वीडियो एडिटिंग भी आती थी। अब यूट्यूब के बाद मैंने ब्लॉगिंग की थी और सब जगह से घिस के मैं कंटेंट में आया था, तो ब्लॉगिंग की थी तो वर्डप्रेस भी आता था, तब वेबसाइट डेवलपमेंट सीख भी गया था।
हम्म
जब मेरा क्लाइंट मेरे को मैनेजर बनाया ना, तो उसको कोई दिक्कत नहीं हुई, ठीक है। वो मतलब उसने खाली बोल दिया और मैंने कर लिया, क्योंकि मेरे को सेटअप भी आता था और इमेज बनाना भी आता था और मेरे को ऑन पेज एसईओ भी आता था। मतलब उस टाइम पे ब्लॉगिंग करनी थी तो यूट्यूब से वीडियो देखी, चीजें सीख भी ली थी ना, तो उसको मेरे को कुछ बोलना नहीं पड़ा।
हम्म हम्म,
अगर आपको मेरे जैसा बंदा मिल जाता है आपकी स्टार्टिंग में, जो कि मोस्टली होता नहीं है, जो राइटर बनते हैं उनको मोस्टली ये चीजें आती नहीं है।
समझ गया हम्म।
अगर कोई आपको ऐसा बंदा मिलता है जो सारे काम करके आया है तो आपको कुछ सिखाना नहीं पड़ेगा। अगर आपको कोई राइटर मिला है जो खाली राइटिंग ही की है उसने पूरी जिंदगी में, फिर तो यार आपको एक महीना दे के उसको चीजें सिखानी पड़ेगी, या फिर आप उसको टेम्पलेट बना के दे सकते हो, जैसे फोटोशॉप का कौन का टेम्पलेट बन जाता है, उसको बना के दे दो, उसको बोलो खाली फीचर इमेज बनानी, यहाँ पे टाइटल रिप्लेस कर दो, नीचे ये इमेज रिप्लेस कर दो और आपका बन गया फीचर इमेज। इस तरीके से आप कुछ कर सकते हो, या फिर उसको ट्रेनिंग दे दो, दोनों में से एक ही ऑप्शन है।
या इसमें अगर हम एक से ज्यादा राइटर रखते हैं तो जो ऑथर हैं क्या वो हम उनको उनको ऑथर बनाते हैं क्या ऑथर हम खुद ही रहते हैं इसमें?
नहीं यार, वो तो पे पे डिपेंड करता है। अभी क्या होता है मोस्टली देखो लिंक LinkedIn पे मोस्टली ये चीजें पूछी जाती है, ठीक है। जब आप किसी को हायर करते हो तो वहाँ पे सीधा सीधा बोलते हैं हमको क्रेडिट मिलेगा लिखे हुए कंटेंट का। क्रेडिट इन द सेंस होता है ऑथर, मतलब ब्लॉग पे उनके नाम से आर्टिकल पब्लिश होता है, ठीक है।
हम्म
ये चीज कॉन्ट्रैक्ट में मेंशन करनी होती है। हम मोस्टली ब्लॉगर्स को कोई प्रॉब्लम होता नहीं है, हम लोगों को होता है जो कंपनी चलाते हैं, ठीक है। अगर आप किसी को कर रहे हो हायर और आपने उसको नाम भी नहीं दिया तो भी आपका कुछ नहीं होने वाला। और हम लोग को क्या होता है, वो लोग LinkedIn पे डाल देते हैं, ऐसा वैसा अनप्रोफेशनल बिहेवियर हो जाता है। तो आप उनको पहले बोल दो भाई ये गोस्ट राइटिंग है, नाम वाम कुछ नहीं मिलेगा, पैसे मिल रहे हैं, ये पैसे लेने के बाद कंटेंट हमारा हुआ, मतलब हम पे कर रहे हैं और कंटेंट के राइट्स आपसे ले रहे हैं, आपने लिखा है, मतलब पैसे देने के बाद ये आपने नहीं लिखा है, ये अब हमारा हो गया, हम इसको कुछ भी।
हम्म समझ गया। तो अगर अगर हम सपोज एक ही राइटर का नाम ऑथर जैसे एडमिन है या कोई है तो उसी के अंडर लिखते हैं मल्टीपल अब हेल्थ के ऊपर ले लेते हैं या इंश्योरेंस के ऊपर ले लेते हैं कई तरह की इंश्योरेंस है ना और हेल्थ में भी कई तरह के सेक्शन है तो उसमें अलग अलग तरह के राइटर लिखते हैं और हम एक ही ऑथर के नीचे ये लिखते चले जाते हैं तो क्या वो वैलिड रहता है technically in terms of Google perspective?
हम्म। हम्म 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 हम्म, हम्म। यार देखो देखो एसईओ वाले ना अभिलाष सर है, लेकिन मेरा क्या मानना है पता है, मैंने जब से ब्लॉगिंग की और मैंने देखा बहुत लोगों को है आ, अपनी लाइफ में, मतलब अभी क्या है प्रोबेबली यार आ, देखिए एक मिनट रुकिए।
हम्म।
देखो 72 मेरे ब्लॉगर्स क्लाइंट है अभी करेंटली, ठीक है।
ठीक है।
72 ब्लॉगर्स क्लाइंट है, तो उनके ब्लॉग में देखता हूँ और उनसे मेरे को जो चीज पता चली है, मेरी बातें भी बहुत लोगों से होती है। तो आपका जो क्वेश्चन था वो कुछ दिनों पहले मैंने बहुत लोगों से किया था, ठीक है। तो मेरे को जो एक्सपेक्टेड आंसर मिला था और जो मैं ब्लॉग पे देखता हूँ, वो लोग क्या करते हैं, एक फेक सी प्रोफाइल बनाते हैं वर्डप्रेस पे। फेक सी प्रोफाइल में जैसे कि आ, एक फेक प्रोफाइल बनाई है ऑथर की, जिसका नाम है Vishal. हाँ, ब्लॉग ब्लॉग की नीच थी, ब्लॉग की नीच थी ट्रैवल, ठीक है।
हम्म हम्म
तो यहाँ पे क्या कर देते, Vishal को ट्रैवल लेवल बोल देते सीधा सीधा, भले ही Vishal कहीं पे घुमा हो कि ना हो, सीधा बोल देते कि भाई आई लव टू ट्रैवल, ऐसा वैसा फलाना ढिमकाना, और प्रोफाइल को लेजिट बना लेते और उसकी दो चार ट्रैवल की फोटो लगा देते। अब यार रैंडम फोटो जनरेटर बहुत सारे मिल जाते हैं, तो अबाउट अस में वो लगा देते, तो प्रोफाइल वैसे भी लेजिट हो जाती है। कौन घर पे वेरीफाई करने आता है यार गूगल की तरफ से।
हम्म। खैर कोई नहीं Vishal, क्वेश्चंस तो निकलते जा रहे हैं ना, तो फिर पर्सनली मैं आपको अप्रोच कर सकता हूँ ये मैनेजमेंट एंड ऑल ये
जी जी जी, आप आप मैसेज कर दीजिए, मैं मैं मतलब आपको जो भी आपकी चीजें होंगी मैं हेल्प कर दूंगा।
I think let's let's welcome other peoples.
जी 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 जी
There are people around who want to know something. Please carry.
जी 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 भाई,
Thank you. Thank you, Vishal.
और, और किनका क्वेश्चन है देख लीजिए Vishal भाई।
कोई कोई यार मेरे को ना अभिलाष सर हिंदी बोलना ही बड़ी मुश्किल से आता है, तो ये हिंदी पढ़ नहीं पाऊंगा मैं। हिंदी में क्वेश्चंस है और
How do you जज writers whether they submit quality content is as desired by Google?
ऊपर
एक क्वेश्चन ये है।
हाँ, writers whether they submit quality content desired by the Google. यार ये, ये तो देखो, ये तो क्या होता है, ये तो मतलब आपको चीज समझ में आनी चाहिए, ठीक है। जब कंटेंट पढ़ता है ना बंदा, तो कंटेंट का फ्लो भी वहीं पे नजर आ जाता है कि उसने फ्लो में लिखा है कि नहीं लिखा है, ठीक है। अब डिजायर्ड क्वालिटी बाय गूगल का ये होता है यार, देखो पहले तो ना एक और सेक्शन हम ले लेते हैं कंटेंट राइटिंग के ऊपर, आ, किस तरीके से ब्लॉग लिखना होता है, ठीक है। अभी के लिए मैं बता रहा हूँ आपको इन शॉर्ट। पहले तो आपको देखना होता है भाई कीवर्ड है तो कीवर्ड का इंटेंट क्या है, ठीक है। आ, अगर कोई क्वेश्चन है तो बंदा वहां पे खाली आंसर देख रहा है। मैंने मोस्टली क्या देखा है गूगल में कि बंदे बहुत सारे वर्ड काउंट बनाने के लिए ना उसके रिलेटेड चीजें भी लिख देते, तो आ, वो अब आप पे डिपेंड करता है, बजट है तो बंदे लिखवा लेते, नहीं तो मोस्टली मैं मैं पर्सनली अगर मेरे को अगर कोई क्लाइंट बोलता है ना कि आप लिखवा लो, आ, आप अपने एंड से देख लो, टॉपिक देखिए। मोस्टली मेरे साथ क्या होता है, अभी मैं बहुत दिनों से काम कर रहा हूँ, क्लाइंट को भरोसा भी हो गया ना, तो मोस्टली वो टॉपिक दे देते हैं, बोलते तुम देख लो सारी चीजें। तो इस सेंस में मैं क्या करता हूँ, इंटेंट स्पेसिफाइड कंटेंट लिखता हूँ। मतलब मेरा यही मोटिव होता है कि जितने कम वर्ड में हो जाए, लेकिन बंदा आ रहा है उसको उसका आंसर मिल रहा है, ठीक है। तो अगर उसको उसका आंसर मिल रहा है तो गूगल के लिए तो अच्छी है, अच्छी बात है। बाकी यार ऑन पेज ऑप्टिमाइजेशन तो खुद आपको ही करना पड़ता है, मोस्टली राइटर को पता होता नहीं, आप कितनी भी ट्रेनिंग उनको दे दो, अगर आप उनको बोलते हो कि ये कीवर्ड डालने हैं तो आ, मतलब अगर राइटर ठीक नहीं है ना तो वो डाल के दे देगा, ठीक है। जैसे रिसेंटली मे, मेरा एक क्लाइंट है पेट।
हाँ पेट की उसकी कुछ शॉप है, ठीक है। तो कुछ प्रोडक्ट था उसके अंदर था मेलबर्न, ठीक है, मेलबर्न था, पेट शॉप मेलबर्न, ये कीवर्ड हमको क्लाइंट की तरफ से मिला था और मेरी टीम ने ऐसा वैसा राइटर को फॉरवर्ड कर दिया। तो और जो राइटर है उसने उसके अंदर इन तक इंसर्ट नहीं किया, जैसे पेस्ट क्या बोलता है सो पेट शॉप इन मेलबर्न, ऐसा कीवर्ड उसको यूज करना चाहिए था, लेकिन उन्होंने उसने क्या किया, जैसे हम लोगों ने उसको प्रोवाइड किया था पेट शॉप मेलबर्न, तो उसने सीधा वही यूज कर दिया, जहां पे इन लगना चाहिए था वो भी उसने नहीं लगाया। तो अगर इस तरीके से कीवर्ड स्टफ हो रहे तो फिर वो तो गलत ही है। अब क्वालिटी तो आप पे डिपेंड करती है, अब आपको समझ में आना चाहिए कंटेंट क्वालिटी है या नहीं है, आपको मतलब वो पढ़ के देखना पड़ता है, अगर ठीक है तो ठीक है। अभी मैंने यहाँ पे नीचे देखा कोई प्लेगरिज्म का आ, मतलब आ, बोल रहा था, ठीक है। तो एक क्यूटेक्स्ट टूल है जो सुमित भाई ने बताया, वो तो ठीक ही है, लेकिन मोस्टली यार मैंने मैंने मेरे साथ मैंने क्या मतलब फेस किया है क्यूटेक्स्ट के साथ यार, वो अनरिलेवेंट चीजें, मतलब एक तो सस्ता है तो मोस्टली लोग यूज कर लेते हैं उसको, लेकिन वो क्या करता है आ, मतलब जो चीज थोड़ी भी कहीं पे दिख जाती है, मतलब यार अभी अगर कोई सेंटेंस लिख रहे हो तो उसके वर्ड जो है सेंटेंस के वर्ड का बन के सेंटेंस बनता है, तो वर्ड भी अगर कहीं पे आ रहा है तो उसको कॉपी में डाल देता है, वो येलो मार्क कर देता है उसको, रेड तो नहीं करेगा लेकिन येलो कर देगा, ठीक है। और क्यूटेक्स पे मोस्टली क्या होता है, इंडियन कार्ड चलते नहीं है। मेरे पास अभी आ, चार पांच बैंकों के कार्ड थे, आ, मैंने सारे चेक किए, क्यूटेक्स पे मेरा नहीं चलता। एसबीआई का कार्ड कभी कभी चलता है जब उसका मन करता है, अगर दस पंद्रह बार मैं क्लिक करता हूँ तो एक बार पेमेंट हो रही है। तो क्यूटेक्स के साथ मेरी आ, ये मतलब आ, क्या बोलते हैं, मेरा ये है, आ, मेरे को क्या होता है मोस्टली क्लाइंट ज्यादातर मुझे आ, मतलब कॉपीस्केप के लिए, मैं कॉपीस्केप यूज करता हूँ यार, पहले से मेरे को ये बोला ही हुआ होता है कि कॉपीस्केप ही आप करो यूज, तो
कॉपी स्केप नहीं यूज करते हैं आप? कॉपी स्केप वो एक सबसे बेस्ट टूल है।
हाँ मैं सीधा कॉपीस्केप यूज कर लेता हूँ, वो अच्छा है। और पैसे भी मतलब यार कम ही लगते हैं। क्यूटेक्स में क्या होता है आ, मतलब अगर आप उसको दे रहे हो दस डॉलर, ठीक है, तो आपको पर मंथ दस डॉलर देने ही है। कॉपीस्केप में क्या होता है, पांच डॉलर ऐड करके रख दो उसको, फिर आप दो साल यूज करो, मतलब दो साल तो जमते नहीं है लेकिन दो तीन महीने भी आप आराम आराम से यूज करोगे। जैसे आप सारे ब्लॉग चेक करते बैठोगे ना कॉपीस्केप पे तो पैसे बहुत चले जाते हैं। तो मोस्टली क्या करना है कि अगर दस ब्लॉग आ रहे हैं तो उनमें से रैंडमली किसी भी एक को चेक कर लो, अगर मिल जाता है उसके अंदर प्लेगरिज्म तो सारे,
हम्म हम्म हम्म। और भी टूल्स है, देखिए और भी टूल्स हैं, मैं बताता हूँ। अगर आप चेक कर रहे हो तो कॉपी स्केप है आपका, और भी राइटर्स जेन है आपका, क्यू टेस्ट, सब मिलाकर अगर आप देखो तो अगर
हाँ डुप्ली चेकर है।
हेलो भाई, आवाज आ
पैसे बचाने हैं आपको।
हाँ जी
रही है?
जी भाई बोलो।
भाई कॉपीज के बकवास है बिल्कुल। अ, जब मैंने हायरिंग करी थी ना राइटर्स की, तो तब मैंने कॉपी स्केप का प्लान लिया था क्योंकि ना क्यूटेक्स का कार्ड नहीं चल रहा था।
जी सर। हाँ वो कार्ड की सबको दिक्कत आती है
अब नहीं, मैं बात तो सुनो।
हम्म।
तो फिर मैंने जब कॉपी स्केप से चेक किए थे ना तो सबके आर्टिकल यूनिक आ रहे थे। फिर लेकिन मैंने क्यूटेक्स का जब इनवॉइस लेके पे कर दिया ना, अकाउंट एक्टिवेट हो गया, तो वही सब जब आर्टिकल्स में दोबारा चेक करे ना भाई, तो जितने भी यूनिक निकले थे ना कॉपी स्केप में, तो वो क्यूटेक्स में सब प्लेजरिज्म आई थी उसमें भाई।
हम्म। हम्म।
तो कॉपी स्केप ग्रेट नहीं है।
देखो सुमित भाई आ, मैं आपको यहाँ पे एक बात बताऊँ ना। आ, देखो आपको वो कॉपी मतलब पता नहीं कैसे आ गए लेकिन कॉपी स्किप ना यार मतलब वर्ल्ड वाइड थोड़ा ज़्यादा ही चलता है मतलब एजेंसीज में ना जैसे समझ लो अगर कोई कंपनी जैसे unacademy के टाइम पे मेरे कॉन्ट्रैक्ट में सीधा सीधा unacademy में लिख के दिया था हमको कॉपी स्केप ही चाहिए। मैंने अडानी के लिए काम किया अडानी एंटरप्राइजेस के लिए उन्होंने मेरे को सीधा लिख के दिया था कॉपी स्केप चाहिए एम फाइन।
चलिए चलिए मैं इसको टेस्ट कर लूंगा। Okay, no issue, no problem, मैं इसको चेक कर लूंगा Vishal भाई, मैं इसको लाइव टेस्ट कर लूंगा। आप लोग मुझे आर्टिकल भेजिएगा, मैं
अरे जी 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 अरे नहीं नहीं मैं मैं देखो मैं बहस नहीं कर रहा मैं अभी जी जी।
के साथ चेक करके मैं बता दूंगा, कोई इशू नहीं है। अंकित भाई का क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, how do we hire a writer to review content if it's written with AI? Shall we hire per word or per article to review and fix content, facts and wordings? इसका आ, आप जरा आंसर बता दीजिए।
Shall we hire uh, per word or per article to review uh, the fixed content and facts and देखो यार एआई का तो क्या है मेरे साथ भी एआई का फ्रॉड हुआ है ठीक है। एक्चुअली मैंने किसी कंटेंट के लिए मतलब किसी को आ, किससे कंटेंट लिखवाया था उन्होंने मेरे को एआई रिटर्न कंटेंट दिया था और टाइम नहीं था तो मैंने उनको पेमेंट भी कर दी थी उस टाइम पे वो बार बार मांग रहे थे ठीक है। तो अगर कंटेंट आ रहा है ना किससे तो उसको पूरा पढ़े बगैर तो आप पेमेंट करो मत। और रही बात एआई की वो तो देखते ही पता चल जाता है ठीक है। आप मेरे को एआई से लिख के दे दो मैं पांच मिनट में उसको पकड़ लूंगा। हाँ जैस्पर वगैरह आजकल बहुत अच्छे से लिख रहे हैं तो वो तो पकड़ में आता नहीं है। और अगर कोई एआई से लिख भी रहा है ना उसमें नुकसान तो है नहीं। अभी गूगल के पास भी तो ऐसी कोई मुझे नहीं लगता कि ऐसी कोई चीज होगी जो एआई से लिखा हुआ कंटेंट मतलब अगर वो कंटेंट निच स्पेसिफाइड नहीं है ठीक है निच स्पेसिफाइड नहीं है और अगर मतलब देखो अब ये चीज ना आ, समझने वाली है ठीक है। तो एआई वाला कंटेंट मुझे तो समझ में आ जाता है यार अब इसको डिस्क्राइब कैसे करूं वो मेरे को समझ में नहीं आ रहा लेकिन वो मोस्टली पता चल जाता है ठीक है। और रही बात पर वर्ड और पर आर्टिकल की तो अगर आप किसी को पर आर्टिकल हायर करते हो ना भाई तो वो आर्टिकल बहुत छोटा आता है ठीक है। अगर आप किसी को बोल रहे हो कि पर आर्टिकल मैं आपको पैसे दूंगा ना तो वो आपको पांच सौ वर्ड का ही आर्टिकल लिख के देगा। तो पर वर्ड ही करो पर वर्ड में मेरे साथ यही हुआ है मोस्टली। पर पर आर्टिकल जब मैंने हायर किया ना किसी बंदे जैसे मैंने स्टार्टिंग में क्या किया था आ, दस आर्टिकल की पेमेंट मैं आपको करूंगा ऐसे बोल के मैंने किसी को हायर किया था। अगर सामने वाला राइटर ईमानदार है तो वो तो कर देगा आपका आर्टिकल प्रॉपरली नहीं तो मोस्टली पाँच सौ पाँच सौ वर्ड के दस लिख के दे देते हैं और पेमेंट आपको देनी पड़ती है। तो मोस्टली पर वर्ड ही करो ठीक है।
और एआई की वाली बात थी ना, वो मेरे एक दोस्त थे आ, वो मतलब उनका एआई वेरिफिकेशन का ही काम है, वो एक जगह पे काम करते हैं, उनका एआई टूल पे वो काम करते हैं, ठीक है। तो मैं उनसे बात करके ये चीज स्पेसिफाई करके ना ग्रुप पे बता दूँगा, ठीक है भाई, एआई काम किस तरीके से क्या कर सकते हैं। नीचे वाला क्वेश्चन है Vishal भाई, मेरा क्वेश्चन ये है कि राइटिंग को आ, यार भाई राइटिंग का रीसेलिंग बिजनेस स्टार्ट मत करो यार, मतलब उस पे मतलब देखो ज्यादा कुछ मिलता नहीं है, ठीक है। अगर आपको ठीक ठाक क्लाइंट मिल रहा है तो तो मतलब मिल जाएगा, आ, लेकिन अगर आप ऐसे मतलब ब्लॉगर वगैरह के साथ काम कर रहे हो और वहां पे रीसेलिंग कर रहे हो ना, तो दस पैसे पाँच पैसे का मार्जिन मिलता है, जो कुछ होता नहीं है, और उसके अंदर आपके ऊपर पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। अगर क्लाइंट पैसे नहीं दे रहा है तो राइटर को आपको पेमेंट करनी पड़ती है। तो ये चीज ध्यान में रख के रीसेलिंग का बिजनेस करो, और क्लाइंट बहुत बार गायब हो जाते हैं पैसे लेके। How to check plagiarism वाला तो सुमित बग्गा भाई ने बता दिया भाई, क्यू टेक्स्ट और एक कॉपीस्केप है, आप देख लो, आपको जो भी अच्छा लगे कर लो, ठीक है। एवरेज पीपीडब्ल्यू फॉर इंडिया, देखो भाई average PPW for Indian mostly देखो चालीस पैसे में ठीक ठाक राइटर मिल जाता है। अगर आपको बहुत ही अच्छा राइटर चाहिए तो फिर आपको प्रॉपर उनसे सैंपल वगैरह देख के लिखवा के एक रुपए दो रुपए बंदे चार रुपए पांच रुपए भी ले लेते हैं, ठीक है। अभी मेरे को एक आर्टिकल मिला है, एक ही आर्टिकल मिला है क्लाइंट की तरफ से, कल ही मिला है, मुंबई का क्लाइंट है, और उनके जो टारगेट ऑडियंस है वो है कंपनीज के सीईओ। तो उन्होंने मेरे को भी सात रुपए पर वर्ड दिया, कल ही दिया। तो उसका तो कोई लिमिट नहीं है, लेकिन मोस्टली तीस से चालीस के बीच में अच्छा राइटर मिल जाता है, ठीक है। अभी वो आप पे डिपेंड करता है, आप उस किसी को बोल भी सकते हो कि भाई अभी तो बीस दे रहा हूँ, अगले महीने से पच्चीस कर दूंगा, ठीक है, काम अच्छा लगा तो, या फिर उसको तुमको बीस पे रखूंगा, ठीक है। Do we give outline to writers for the topic? हाँ यार, आ, अगर देखो आ, ये तो मैं अगला जब भी कोई सेक्शन अगर अभिलाष भाई करवाते हैं ना, तो उस पर तो मैं आपका आउटलाइन बनाना भी सिखा दूंगा, लेकिन आउटलाइन देना बहुत जरूरी होता है। अगर आप किसी को आउटलाइन दे नहीं रहे हो ना, तो कंटेंट आने के बाद आप उसको कुछ बोल नहीं सकते, ठीक है। अगर आपने उसको टॉपिक दे दिया और बोला भाई कि तुम टॉपिक पे लिख दो, अब वो जो भी लिखेगा तो आपको फिर बाद में चेंजेस करवाने पड़ेंगे उससे बहुत सारे। तो अगर आपको बेस्ट कंटेंट चाहिए और राइटर के साथ अगर आ, मतलब चीजें बहुत आगे तक ले जानी है ना, तो हर एक चीज उसको बता दो कि किस तरीके से उसको लिखना है। मतलब पहले इंट्रोडक्शन वहां पे लिख दो भाई, आ, चार पैराग्राफ डेढ़ सौ वर्ड है, ठीक है। नीचे ये हेडिंग, इसमें आपको स्टेप बाय स्टेप लिखना है, स्टेप कैसे लिखने हैं, उसके बाद नीचे कंक्लूजन लिखना है, एफएक्यूज कौन से डालने हैं, उन सबके रेफरेंसेस, सारी चीजें दे दो, ठीक है। तभी आपको कंटेंट अच्छा मिलेगा। मोस्टली राइटर अच्छा कंटेंट, मतलब अगर आउटलाइन नहीं दोगे ना, वो कुछ भी लिख के दे देते, ठीक है। मैंने अभी क्या फेस किया, एक राइटर ने मेरे को 400 वर्ड का इंट्रोडक्शन लिख के दिया था। तो ऐसी चीजें होती है, तो आउटलाइन दे दो और कितने वर्ड में कहाँ कहाँ पे लिखना है वो भी चीज बता दो, थोड़ा टाइम आपका जाएगा लेकिन कंटेंट ठीक मिल जाता है, ठीक है।
हाँ एक क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन ये नहीं है, क्वेश्चन है कि एआई लिखा कंटेंट है तो उसको सही करने के लिए बंदा कैसे हायर करे। हाँ अनिकेत भाई देखो, अगर एआई लिखा कंटेंट है ना तो अब राइटर ही करते यार, ये काम तो राइटर ही कर लेगा। अगर सही करना है ना तो मोस्टली यार आप राइटर को ले लो, मतलब सैलरी बेस पे ले लो। मतलब आप पहले क्या करो, बहुत सारे कंटेंट जनरेट करके रख लो। अगर मैं होता आपकी जगह पे तो मैं क्या करता, एआई से बहुत सारे कंटेंट जितने भी आपको लिखने हैं आप पूरे लिख लेता। अगर वो पूरे महीने का काम है तो मैं उसको सैलरी बेस पे लेता, बोलता भाई पूरे महीने ये काम करके दे दो मेरे को, एक महीना है तेरे पास, ये काम कंप्लीट चाहिए, काम कंप्लीट होते ही पेमेंट मिल जाएगी, ठीक है। और अगर कुछ आर्टिकल है तो आप उसको कॉन्ट्रैक्ट बेस पे ले लो, बोलो भाई सौ आर्टिकल है, इतने इतने वर्ड के है और इतने पैसे मैं दे सकता हूँ, आपको इसको प्रॉपर रीड करके ठीक करके देना है। और जब डिलीवरी आती है उससे काम हो जाता है तो आपको आ, क्या बोलते हैं उसको यार, आपको फिर आ, वो करना होता है, क्या बोलते हैं, आप उसमें से रैंडमली दो चार आर्टिकल उठा के पढ़ लो, ठीक लगा तो पेमेंट कर दो, और ठीक है। यह है नवजीत भाई, assume per word people fluff up the article. हाँ यार वो तो होता ही है, मतलब आपको वो पहले स्पेसिफाई करना होता है कि भाई ये टॉपिक है, इस हेडिंग के अंदर मेरे को इतने वर्ड चाहिए और टोटल आर्टिकल इतने वर्ड से इतने वर्ड तक का ही होना चाहिए। अगर आप उसको आ, अनलिमिटेड वर्ड बोलते हो, बोलते हो कि भाई तुम देख लो आउटलाइन ये है और मेरे को बस खाली क्वालिटी कंटेंट चाहिए, तो वो लोग तो फिर भर ही देंगे उसके अंदर, मतलब पैसे ही उसके मिलते हैं, तो मोस्टली राइटर भर ही देते हैं। तो आपको ये भी बोलना होता है कि एवरेज आपको वर्ड काउंट क्या चाहिए, ये नहीं बोलोगे तो ये इशू फेस ही होगा। How to manage content uploading. देखो भाई कंटेंट अपलोडिंग में क्या होता है, वही मैनेजर वाला चीज होता है, उसको हायर कर लो और उससे ये काम करवा लो। मोस्टली क्या होता है, आ, मैंने कुछ ब्लॉगर्स देखे जो अपने फैमिली मेंबर को ही ट्रेन कर देते हैं कंटेंट सेटअप वगैरह करने के लिए। जैसे हमारे क्लाइंट है वो और उनकी वाइफ साथ में काम करते हैं, तो वो क्या करते हैं, उन्होंने अपनी, वो तो ऑफिस जाते हैं पार्ट टाइम ब्लॉगिंग करते हैं, लेकिन उन्होंने अपनी वाइफ को बताया हुआ है किस तरीके से उनकी वाइफ मतलब आ, वेल एजुकेटेड थी और इंग्लिश के साथ अच्छे से कंफर्टेबल थी, तो उन्होंने अपनी वाइफ को सिखा दिया कंटेंट पढ़ना कैसे है, चेक कैसे करना है। उन्होंने सारे टूल वगैरह उनको खरीद के दे दिए। वो लेडी जब मेरे मतलब अभी आ, जब हमसे जाता है तो हमने तो पूरा उनका लिया हुआ है, लेकिन वो जब भी किसी और राइटर से लेती है ना, तो वो लेडी का काम है कि वो ग्रामरली में डालती है, एरर चेक करती है, ठीक है ओके, आ, फिर कॉपीस्केप में या फिर क्यू टेक्स्ट में डालती है जो भी उनके पास है, चेक करती है और ओके है तो फिर उसको वो अपलोड कर देती है। तो अगर आपके घर में कोई अच्छा बंदा है, फ्री है, तो आप उसको सिखा दो या फिर आप मैनेजर ले लो, दो ही ऑप्शन है यहाँ पे, ठीक है। Please suggest cheaper countries and how do you pay internationally. तो वो इंटरनेशनल के लिए तो यार आ, मेरे पास तो यार वो क्या बोलते हैं उसको, रेजर पे का वो पेमेंट करने वाला सिस्टम है, तो मेरा तो वहीं से हो जाता है। आ, लेकिन आप पेपाल से कर सकते हो, पैनियर तो होता है शायद, लेकिन मैंने कभी यूज नहीं किया। पेपाल से मैं करता हूँ, चार्जेस बहुत लग जाते हैं, आपको भी लगते हैं उसको भी लगते हैं, ठीक है। तो या फिर आप यार, हाँ यार वही है, अब पेपाल ही है। अब इंटरनेशनल बैंक ट्रांसफर के लिए आ प्रोबेबली इक्कीस बाईस दिन लग जाते हैं, मैंने एक बार किया था, उसको पहुंचते पहुंचते एक महीना लग गया था, ठीक है। तो आप देख सकते हो बैंक में पूछ के अगर मिल गया तो। दूसरा यार वेस्टर्न यूनियन करके एक है पेमेंट गेटवे, वो भी ये चीज आपको अलाउ करता है अगर आप बार बार पे करते हो तो, ठीक है। इसके चार्जेस हाई होते हैं, तो अगर एक आध बार करना है तो पेपाल से कर लो, ठीक है।
भाई हेलो
व्हाट अबाउट द, जी भाई सुमित भाई।
भाई मैं कह रहा था कि LinkedIn पे इंटर्न्स को हायर नहीं कर सकते क्या? इंटर्न्स हायर करने का ऑप्शन आता है उसमें क्या?
यार इंटर्न्स का ऑप्शन तो नहीं आता है, लेकिन वो तो प्रोफाइल देख के आ, देखो अगर प्रोफाइल अगर ठीक नहीं है बंदे की, नया नया बंदा है, कवर फोटो नहीं है, फोटो ठीक से नहीं है, एक्सपीरियंस नहीं है, तो उसको आप एज इंटर्न ले सकते हो। अगर उसकी प्रोफाइल में एक्सपीरियंस बहुत सारा डला हुआ है, जैसे देखो ये ये वाली मेरी प्रोफाइल है, ठीक है, आ, देखो इसका ओपन कर लेते हैं जो भी ले लिया।
भाई आपकी स्क्रीन स्क्रीन ऑफ है।
हाँ स्क्रीन यार देखो, स्क्रीन को देखो शेयर करने की जरूरत भी नहीं है अभी।
हम्म।
LinkedIn की जब प्रोफाइल देखते हो ना, उसके नीचे ना एक टैब होती है एक्सपीरियंस नाम की, और एक्सपीरियंस पे उन्होंने सारी चीजें लिखी होती है, उन्होंने पिछले कितने सालों में कहाँ कहाँ पे काम किया है।
हाँ हाँ।
अगर कोई बंदा चार पांच साल से काम कर रहा है तो वो तो इंटर्न आएगा नहीं।
हम्म।
तो एक्सपीरियंस अगर किसी का खुला है, मतलब वहां पे उसने कुछ नहीं लिखा है, ठीक है, अगर कुछ भी नहीं लिखा है उसने तो वो फिर इंटर्न, बाकी तो मतलब जिसका एक्सपीरियंस है वो तो इंटर्नशिप के लिए आने से रहा, मतलब वो आता भी नहीं। तो अगर इंटर्न ही लेना है तो मोस्टली आप चले जाओ वहां पे फेसबुक पे, या फिर यार एक बहुत अच्छी चीज है, देखो ये वाली चीज ना मैंने एक्सप्लोर की थी बहुत स्टार्टिंग में। आप ये कर सकते हो कि आप सीधा सीधा चले जाओ दिल्ली मुंबई में जो इंस्टीट्यूट होते हैं ना, डिजिटल मार्केटिंग सिखाते हैं, उनके पास चले जाओ, वो लोग आपको इंटर्न दे देते हैं। मोस्टली इंटर्न वहां पे मिलते हैं बहुत अच्छे, और उन लोगों का भी हो जाता है, वो लोग बैच में अनाउंस कर देते हैं कि भाई हमारे यहाँ पर प्लेसमेंट आ गई और हम आपको कोर्स के साथ साथ जॉब भी दे देंगे, इंटर्नशिप वाली, और आपको इंटर्न भी मिल जाता है और वहां पे पैसे भी देने नहीं पड़ते, चार पांच हजार रुपए में इंटर्न मिल जाता है मोस्टली।
अच्छा और भाई एक क्वेश्चन और था कि जो आपने जॉब हायरिंग कर रहे हो ठीक है तो उसके बाद जो भी आप सैंपल लिखवा रहे हो तो ज़रूरी है अगर सैंपल पसंद आए तो भी पे करना है उसको?
हम्म। यार वो बात कर लेना पड़ता है, कुछ लोग झगड़ा भी कर देते हैं, अगर पेमेंट आपने नहीं की तो झगड़ा भी कर देते हैं, तो वो तो यार बिहेवियर पे डिपेंड करता है। अगर अगर किसी को आपने, किससे आपने सैंपल लिखवा लिया है और अगर वो आप उसको पे नहीं कर रहे हो तो आपके पास वैलिड रीजन होना चाहिए कि भाई आप क्यों नहीं पे कर रहे हो।
हम्म,
मतलब आपको ये दिखाना पड़ेगा कि देखो राइटर कंटेंट में फ्लैग है तो मैं पे नहीं कर रहा हूँ, दूसरी बात है कंटेंट मैंने जैसे बोला था वैसे नहीं है तो मैं पे नहीं कर रहा हूँ। अगर आपके पास वैलिड रीजन है तो उनको तो फिर निकल ही जाना पड़ेगा, लेकिन आप अगर लिखवा रहे हो और ऐसे ही बोल रहे हो आई डोंट लाइक इट, मेरे को पसंद नहीं आया, तो तो फिर वो होगा थोड़ी यार, फिर तो उसको पैसे देने ही पड़ेंगे, ठीक है।
अच्छा।
ये वाली चीज आ जाती है। अब कहाँ पे थे यार हम यहाँ पे, प्लीज सजेस्ट ये चीपर वाला तो हाँ, फीस सजेस्ट चीपर कंट्रीज, ठीक है। हाँ चीपर कंट्रीज यार वही होता है, बांग्लादेश होता है, नेपाल होता है, मोस्टली केनिया का मैंने देखा है, साउथ अफ्रीका की जो भी कंट्रीज होती है उनकी करेंसी थोड़ी डाउन है कुछ कंट्रीज की, तो वहां पे तो चीप में, बहुत चीप में राइटर मिल जाते हैं, ठीक है। आपको मोस्टली क्या करना है कि आ, जो आ, जो जैसे एक डॉलर और एक रुपए में जो फर्क है, ठीक है, तो आपको एक रुपए से नीचे वाली कंट्रीज देखनी है, तो वहां पे आपको कम पे आ, करना पड़ता है, ठीक है।
और what about the translated content? भाई नहीं पता यार, मैंने कभी हिंदी में कंटेंट लिखा नहीं, ना किसी और लैंग्वेज में, मेरे सारे क्लाइंट इंग्लिश वाले, ठीक है। अभी और कोई है भाई, किसी को और कुछ मतलब जानना है?
Any more questions? I think there is no more questions.
Abhilash भाई आ, आपके मन में कुछ है जो हम शेयर कर सकते हैं यहाँ पे अभी?
नहीं नहीं, आपने डिफाइन कर दिया है सारा जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आपने डिफाइन कर दिया है। अब नेक्स्ट सेशन के ऊपर।
देखो ठीक है भाई, हाँ ठीक है, ठीक है सर, ठीक है, थैंक यू भाई सब लोगों को। देखो मेरी हिंदी की वजह से अगर किसी को प्रॉब्लम हुई है ना तो उसके लिए तो हमें खेद है।
नहीं नहीं Vishal भाई, कोई दिक्कत नहीं है, इतना अच्छा हिंदी बोलते हो आप।
जी जी, अरे एक्चुअली यार महाराष्ट्र से है ना, तो इधर मराठी बोलते हैं।
अरे बहुत बहुत अच्छा हिंदी बोलते हो आप।
जी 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 भाई, देखो भाई अगर किसी
<laughs> ऐसे मरा, मराठी मराठी में जरा कुछ बोलिए। <laughs>
आ, इथे जे सर्वजण क्लास बघायला आलेत त्यांचे मनापासून आभार। इसका इसका इंग्लिश हिंदी में मतलब होता है जो लोग यहाँ पे सेक्शन देखने आए हैं उसका मैं मन से आभारी हूँ, ठीक है। <laughs>
हाँ, आभार तो समझ में आ गया था एक्चुअली, आगे पीछे।
जबरदस्त। हाँ। <laughs>
आ, यार वो सेम सेम ही होता है, सेम सेम ही होता है। मैं बोल तो अच्छे से लेता हूँ, अगर सामने बंदा है तो बोल लेता हूँ, ठीक है।
Vishal भाई आपकी हिंदी।